हेलो मेरे लाडलो, मैं आपका अपना रोहित कुमार सोनी। आज अपन JEE Advanced 2018 के पेपर टू के वीडियो सॉल्यूशंस पे डिस्कस करने वाले हैं बेटा। इसमें ना यार आ, कुछ कुछ प्रॉब्लम रियली काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम्स है। और अगर अपन ऐसे काउंट करें ना कि JEE Advanced की जो टफेस्ट प्रॉब्लम काउंट करते हैं, जैसे मैंने लास्ट पेपर में बताया था एक प्रॉब्लम काफ़ी चैलेंजिंग प्रॉब्लम जिसको बोला था अपन ने, इस वाले पेपर में भी मेरे को दो तीन प्रॉब्लम ऐसी चैलेंजिंग लगी जो मज़ेदार थी। मैं बता दूंगा कौन सी है वो वाली, उस पर अपन और अच्छे से ध्यान देंगे। पहला क्वेश्चन देखो, for any positive integer n define एक फंक्शन दे रखा है। इस फंक्शन का देखने का मतलब ये सबको पता है कि ये आपके पास क्या लिखा हुआ है, डोमेन लिखा हुआ है, मतलब इन इन वैल्यूज पे फंक्शन आपका डिफाइन है, से लेके आर तक है। As f of n x दे रखा है, summation j is equal to one से लेके एन तक टेन इनवर्स इस टाइप से लिखा है। यार इतना देख के ना हर एक बच्चे के माइंड में ये चीज आ जाना चाहिए था कि इसको मैं थोड़ा कन्वर्ट करके लिख सकता हूं। मैं टेन इनवर्स का ये जो चीज है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं ना, बाकी क्या है आप देख लो एक बार, for x belongs to this inverse trigonometric function tan inverse ये वाली वैल्यूज के अंदर है, मतलब कहाँ कहाँ डिफाइन है वो सब चीजें दे रखी है यार। ऑप्शंस पे आते हैं अपन बाद में, पहले थोड़ा सा इसको लिख लेते हैं। ये जो एफ ऑफ एन एक्स है ना, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, summation j is equal to one से लेके एन तक, और ये टेन इनवर्स है ना, अंदर ऊपर जो वन है ना, वन को कैसे मोल्ड करते हैं वो अपने ऊपर डिपेंड करता है, किसमें से किसको माइनस करूं कि काम बन जाए अपना। x plus जे पहले आएगा, माइनस में क्या आएगा ना, x plus j minus one divided by one plus x plus j, मतलब जो कुछ लिखा है वो सेम का सेम लिख दिया मैंने, जो लिखा है वो। अब शान ध्यान से सुनो यार, इसको अगर मैं ऐसे लिखूंगा तो x plus j x plus j cancel और माइनस माइनस प्लस वन और ऊपर वन ही लिखा हुआ था। ये लिखो चाहे ये लिखो बात, लेकिन जैसे मैंने ऐसे लिखा फॉर्मूला बन गया। इस चीज को मैं क्या लिख सकता हूं ना, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं ना, summation j is equal to one से लेके एन तक tan inverse x plus j minus में tan inverse x plus j minus one, ये वाला formula. Tan inverse a tan inverse x minus tan inverse y का ये तो फॉर्मूला था टेन इनवर्स एक्स। अच्छा एक है ना बड़ा बहुत काम की चीज बता रहा हूं आपको मैं, tan inverse x minus tan inverse y का ना एक ही फॉर्मूला होता है।
आप इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में ये जब फॉर्मूले याद करते हो ना बेटा, तो किसी के दो फॉर्मूले होते हैं, किसी का एक फॉर्मूला होता है, कंफ्यूजन होती है बच्चों की, यार सर कैसे पता लगे हमें। आप ना, अपन को पता है सारा, ये अपन पहले पॉजिटिव बना लेते हैं एक्स वाई को, है ना, तो ये पॉजिटिव बनाने के बाद एक्स क्या बिलोंग करेगा ना, जीरो से पाई बाई टू तक, और वाई भी बिलोंग करेगा जीरो से लेके पाई बाई टू तक, ठीक है। अगर अपन माइनस करेंगे तो कहां से कहां तक जाएगा, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू तक, है ना, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू तक माइनस करने पे। तो टेन इनवर्स का डोमेन भी क्या रहता है ना, प्रिंसिपल वैल्यू भी इसी में रहता है, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू इसने लिखा भी हुआ है, तो एक फॉर्मूला आएगा। अगर मैं इनको ऐड करूं, ऐड करने पे होगा जीरो से पाई सेकंड क्वाड्रेंट, वहां दिक्कत आएगा। जीरो से पाई टेन इनवर्स का प्रिंसिपल डोमेन नहीं होता है तो दो, दो डेफिनेशन होगी, ठीक है। मतलब जो प्लस का, जैसे कोस में बात करूं, cos inverse x plus cos inverse y एक फॉर्मूला, क्यों? क्यों जीरो से पाई प्रिंसिपल डोमेन में, sine inverse x plus sine inverse y zero से पाई दो डेफिनेशन आएगी। तो जिसमें प्रिंसिपल आर्गुमेंट में नहीं आए वैल्यू तब तो दो डेफिनेशन, नहीं तो एक डेफिनेशन से काम चल जाएगा। ये थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैंने आपको देने की ट्राई किया, ठीक है। वापस इस पे आते हैं। इसमें ना, इसमें एक, एक चीज और सीखो बेटा आप, है ना, मतलब देखो मेरा मेन मोटिव क्या है ना, आप यहाँ पे आपको बेटा कुछ एक्स्ट्रा चीजें सिखाना, मतलब ये जो सॉल्यूशंस है ये आपको बहुत जगह मिल जाएंगे यूट्यूब पे, बहुत सारी यूट्यूब चैनल्स पे मिल जाएंगे, लेकिन अपना मोटिव है बच्चे को कैसे बच्चे के माइंड में ये चीज़ आए कि हाँ क्वेश्चंस देख के वो खुद से भी सिंप्लीफाई करने के स्टेप सीख पाए, वो मेन मोटिव अपना। यहाँ पे ना अगर आप देखोगे ध्यान से तो इसको है ना, इसको एक तरीका तो क्या है ना, आप जे की वैल्यू वन पुट करो, जे की वैल्यू टू पुट करो, जे की वैल्यू थ्री पुट करो, फिर जे की वैल्यू एन पुट करो, सबको ऐड करो, कुछ कैंसिल आउट होगा, वो वाला तरीका है। एक है ना वी एन मेथड भी लगा सकते हैं आप। इसको अगर मैं वीजे बोलूं तो इसको वीजे माइनस वन बोल सकता हूं ना, इसको वीजे तो इसको वीजे माइनस वन बोल सकते हैं ना। जो वीजे वाइज बड़ा है वहां पे तो अपर लिमिट पुट करो, यहाँ पे तो j is equal to n put कर दो, और यहाँ पे j is equal to lower limit क्या वन पुट कर दो। तो ये आपका एफ ऑफ एन क्या बन के आया, एफ ऑफ एन आ गया, समेशन समेशन वगैरह पुट कर दिया अपन ने सारा का सारा, तो यह तो आ जाएगा टेन इनवर्स, यहाँ पे तो क्या पुट करेंगे अपन एन, तो ये एक्स प्लस एन माइनस का ये टेन इनवर्स वन। देखो ना directly, sorry tan inverse x, देखो डायरेक्टली आपने ये वाला चीज लिख के छोड़ दिया, मतलब आपको वो स्टेप्स नहीं लिखने पड़े कौन सा कैंसिल ऑर्डर वो सब ध्यान नहीं, बस सिंपली ये लिख दिया अपन ने। अब आपको एफ ऑफ एन थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लो, फॉर्मूला लगा दो tan inverse x plus n minus का x one plus x plus n into x, ये कैंसिल आउट, तो tan inverse n by one plus x plus n into में एक्स, ये एफ ऑफ एन आ गया अपने पास। ये क्या आ गया, एफ ऑफ एन आ गया बेटा अपने पास। अब है ना अगर कोई बच्चा थोड़ा सा मतलब पेपर के अंदर एक्टिव रहता है, मतलब मेन पेपर के अंदर बात कर रहे हैं अपन, है ना, जो पेपर का प्रेशर है उसको हैंडल करना आता है उसको अच्छे से, एक एक छोटी छोटी बारीकी वाले पॉइंट भी ध्यान में रखता है, तो मैं बोलूंगा ए और बी ऑप्शन है ना आपको ऐसे चुटकियों में सोल्व कर सकते थे। कैसे? यहाँ पे ना उसको पहले क्या लिखा मैं नहीं देखा, मैंने देखा ध्यान ही नहीं दिया, मेरे को ध्यान दिया, मेरे को ध्यान में ये है कि यार ये जो फंक्शन है ये जीरो पे वैल्यू निकाल रहा है, अरे भाई ये पाप कर रहा है, ये क्या कर रहा है ऐसे। यहाँ पे इसने बोल दिया कि फंक्शन है ना जीरो पे डिफाइन ही नहीं है, जीरो से इन्फिनिटी और ओपन लगाए दोनों पे, तो इसका मतलब ये क्या लिख रहा है, ये ये, ये लिखना ही गलत है भैया। तो इसका मतलब ये तो मैं ऐसे ही रिजेक्ट कर दूंगा देखते ही। अरे आपको ये वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि जीरो पे डिफाइन नहीं है। सेम यहाँ पे देखो, ये ऑप्शन देखो, मैंने ऐसे ही बिना कुछ सोल्व किए रिजेक्ट कर दिए। क्यों रिजेक्ट किए? बस इतनी चीज को ध्यान में रखते हुए। तभी बोलते हैं ना, जो बच्चा एग्जाम प्रेशर को हैंडल करते हुए बारीकी से एक एक चीज को नोट डाउन करता रहता है ना, वो एक अलग ही लेवल पे पहुंच जाता है बेटा, है ना। अब चलो इसको तो सोल्व करना पड़ेगा मेरे को। Limit x tends to infinity tan of f of n x. तो पहले क्या करता है ना, मैं लिमिट लगा देता हूं इस पे एफ ऑफ एन एक्स पे। एफ ऑफ एन एक्स क्या बन के आया अपने पास में, ये बन के आया टेन इनवर्स, टेन इनवर्स ऊपर क्या है, ऊपर एन है, ऊपर एन है, divided by one plus x plus n into x है। मेरे को लिमिट क्या लगानी है, एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी लगानी है। Limit x tends to infinity, यहां भी limit x tends to infinity. तो होगा क्या ना, तो होगा क्या कि आ, ये अगर x infinity को जाएगा तो नीचे वाला टर्म इन्फिनिटी को, तो ये पूरा टर्म जीरो को जाएगा, तो टेन इनवर्स जीरो कितना, जीरो आ गया। टेन इनवर्स जीरो कितना, जीरो आ गया। सी ऑप्शन में तो बोल रहे हैं उससे पहले टेन लगा रहे हैं, टेन जीरो कितना होता है, जीरो होता है, तो ये तो जीरो आ जाएगा, और ये वन बाई एन दिया है, गलत हो गया। For any fix positive integer, यहाँ पे ये पूरा लिमिट किधर जा रहा था, जीरो को सेक लगाया, सेक जीरो कितना होता है वन, तो ये वन दिया हुआ है। डी ऑप्शन आपका एकदम सही आंसर है बेटा। तो ऐसे सिंप्लीफाई करेंगे अपन आगे सारे भी क्वेश्चंस नोट डाउन कर लो इसको अच्छे से बेटा। अगला वाला जो क्वेश्चन है ना यार, इसको ना जैसे मैंने सुना है कि जब ये पेपर दिया था स्टूडेंट ने तो बोला था सर मोस्ट चैलेंजिंग प्रॉब्लम लगा मैं पेपर टू के अंदर। लेकिन आ, देखो यहाँ ना इस क्वेश्चंस के थ्रू मैं आपको ये चीज़ एक तो सिखाने वाला हूँ बेटा, ये जितने भी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के क्वेश्चंस आते हैं ना, सर्कल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है JEE Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। इसमें वो एक कंफ्यूजन आपको ये करता है ना, वो एक पर्टिकुलर, जैसे अपन नॉर्मली अपन जब क्लास में एग्जांपल करते हैं तो एक सर्कल का इक्वेशन दे देते हैं, नॉर्मल सर्कल एस लिखा इक्वेशन दे दिया। इसने क्या ये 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 करता है क्या ना, इक्वेशन दे देगा कुछ एग्जांपल में, लेकिन उसे एक पर्टिकुलर नाम दे देगा। जैसे यहाँ पर इसने लेट टी एक line passing through the point P, इस उस उस लाइन को नाम टी दे दिया, फिर आगे वो वर्ड टी यूज करता है तो बच्चे थोड़ा सा वो भी कंफ्यूजन हो जाते हैं, यार टी क्या था, एस बोल दिया, एस वन एस टू बोल दिया, तो ऐसे वो सिंबल बहुत यूज करता है। एक तो एग्जाम का प्रेशर रहता ही है और दूसरे ये सिंबल से बच्चे और थोड़ा कंफ्यूजन हो जाते हैं, तो थोड़ा सा उनको वैसे ही चैलेंजिंग लगता है। तो थोड़ा इसकी बड़ा प्रैक्टिस कर लो आप, ऐसे आपको आते ही है तो इस चीज़ की ज़रूर आपको प्रैक्टिस रखनी है। आ, मस्त इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है, लैंग्वेज के अकॉर्डिंग डायग्राम बना लो, बन जाएगा question. Let T be the line passing through P point and Q point. P point है माइनस टू कोमा सेवन, Q point है टू कोमा माइनस फाइव, दोनों डिफरेंट पॉइंट्स है। Let F one be the set of all pairs of circle. F1 किसको बोल रहे हैं ना, आपको इन सब चीजों पे ध्यान देना है। F1 का मतलब क्या है, all pair of circles S1 S2 such that T is tangent to S1। दो सर्कल ऐसे हैं, एस वन पे तो टेंजेंट है T, वो P point पे, और S2 पे जो टेंजेंट है वो Q point पे। And also such that S1 and S2 touch each other at point A, sorry at at a point, दोनों एक पॉइंट पे वो टच कर रहे हैं। तो पहले डायग्राम बना लेते हैं अपन, जैसे ये एक सर्कल, ठीक है, एक सर्कल और बना लेते हैं, और ये कोई दूसरा सर्कल आ गया है ना। इस सर्कल को मैंने बोल दिया कि एस वन सर्कल है, इस सर्कल को बोल दिया मैंने कि एस टू सर्कल है। इन पे ना एक टेंजेंट है टी जो दोनों पर टच कर रही है इस टाइप से। एस वन को जो टच कर रही है ना वो तो पॉइंट है पी, और ये पी पॉइंट कितना है माइनस टू कोमा सेवन, और इसको जो टच कर रही है क्यू पे, ये वाला पॉइंट कितना है टू कोमा माइनस फाइव। ये चीज़ है है ना। आ, दूसरा एक पॉइंट इस पे और टच कर रहे हैं, ये एट ए पॉइंट से एम, एम पॉइंट पे ये दोनों टच भी कर रहे हैं, तो ये पॉइंट एम आ गया, ठीक है। इतना इंफॉर्मेशन आपको दिया था। एस वन एस टू के पेयर को एफ वन बोला था। अब आगे क्या दरकार है, ई वन क्या चीज है, E one be the set of representing the locus of M as the pair S one S two varies in F one. F one S one S two के जितने भी पॉसिबल है वो सारे के सारे एफ वन और एफ वन में से ई एम का जो लोकस बन के आएगा वो ई वन है। ई वन क्या है, Locus of M as the pair S one S two, जो एस वन एस टू ये पेयर बनाया आपने तीनों कंडीशंस को यूज करते हुए, उसमें एम का जो लोकस है ना वो आपके पास में ये है। यार इतना इन्फॉर्मेशन दे रखा ना, उसके अकॉर्डिंग इतना समझ में आना चाहिए। अब क्या क्या चीज़ कर सकते हैं अपन, ये इतना इन्फॉर्मेशन दिया था मेरे को, पहले ई वन निकाल लेना है, फिर उस पर अपन बाद में डिस्कस करेंगे ई टू पे। ध्यान से सुनना यहाँ पे पॉइंट, दो सर्कल्स है एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, है ना, एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। मैंने यहां से एक टेंजेंट ड्रॉ किया, यहां से एक टेंजेंट ड्रॉ किया। सपोज करो ये पॉइंट किस पॉइंट पे आके मीट कर रहे हैं, पी क्यू आर पॉइंट पे ये मीट कर रहा है। किस पॉइंट पे, आर पॉइंट पे। अब आपको पता है जो एम आर है ना, एम आर किसकी तरह काम करेगा, एक वर्ड यूज कर रहा हूं बेटा, ध्यान में पता होना चाहिए आपके पास, रेडिकल एक्सिस। रेडिकल एक्सिस क्यों बोला मैंने, क्योंकि दोनों सर्कल एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। रीजन क्या दोगे, because both circles touch each other externally, externally touch कर रहे हैं तो अपन बोल सकते हैं इस एम आर क्या हो जाएगा ना, रेडिकल एक्सिस हो जाएगा। और रेडिकल एक्सिस पे कोई भी पॉइंट हो, रेडिकल एक्सिस की प्रॉपर्टी याद करो, रेडिकल एक्सिस की प्रॉपर्टी क्या बोलता है ना कि रेडिकल एक्सिस पे कोई भी पॉइंट हो उससे दोनों जो टेंजेंट बनाते हैं दोनों सर्कल्स पे वो इक्वल रहती है। कहने का मतलब P R equal to R Q हो जाएगा। रीजन क्या दोगे आप, रेडिकल एक्सिस, आर ए लिख दिया मैंने, P R is equal to R Q, reason क्या है, रेडिकल एक्सिस। अब सुनो ध्यान से, ये जो आर पॉइंट है ना, ये एस वन सर्कल के लिए तो बाहर में है, आर पॉइंट क्या है इस एस वन सर्कल के आउटसाइड में है, तो आउटसाइड के पॉइंट से अपने दो टेंजेंट बना दी, आउटसाइड के पॉइंट से जो दो टेंजेंट बनाते हैं वो क्या रहती है लेंथ में इक्वल, तो अपन बोल सकते हैं M R equal to P R. Reason क्या देंगे, फॉर सर्कल एस वन, ठीक है। ऐसे ही इस सर्कल एस टू को देखो, ये आर पॉइंट आउटसाइड में, तो एम आर और आर क्यू क्या हो जाएगी इक्वल, तो M R equal to R Q for circle S two. इन तीनों से अपन क्या बोल सकते हैं ना, ये तीनों चीज इक्वल रह जाएगी। तो यहां से अपन को पता क्या लगा कि M R is equal to P R is equal to R Q, M R is equal to P Q is equal to R Q. ये चीज आ गया।
ये आर पॉइंट तो इनका मिड पॉइंट होगा, तो मिड पॉइंट तो आप निकाल ही सकते हो, कितना आ जाएगा जीरो कोमा, इसको ऐड किया तो टू बचा, जीरो कोमा वन आ जाएगा। और इस एम का लोकस पूछूं तो यहां से तो हर कोई बता सकता है डेफिनेशन वाइज कि इस एम का लोकस क्या बन के आएगा, आपके पास एक सर्कल बन के आएगा, है ना। तो ई वन क्या हो जाएगा उस सर्कल का, ये तो हो जाएगा सेंटर और रेडियस एरिया तीनों ही रहेगी, तीनों इक्वल है। तो ये निकाल लो पी आर, पी आर कितना आएगा जी, पी आर डिस्टेंस कितना आ जाएगा स्क्वायर रूट में फोर और थर्टी सिक्स रूट फोर्टी आ जाएगा, और ये सेंटर है। तो ई वन कितना आया, ई वन आ जाएगा x माइनस जीरो का स्क्वायर y माइनस वन का square is equal to square root forty का ये कर दिया, तो ये आ जाएगा x square plus y minus one का square is equal to forty. ये आपके पास ई वन बन के आ गया, ई वन फाइंड आउट कर लिया मैंने आराम से, ठीक है। यहाँ तक काम हो गया आपके पास, ओके, यहाँ तक है ना, इस लाइन तक अपन ने पढ़ लिया। अगले वाले पार्ट पे देखो, अगले वाले पार्ट में क्या बोल रहा है, let the set of the all straight line segments joining a pair of distinct points of E1 and passing through the point R be F2। Okay, ठीक है, ये जितने भी एक पॉइंट दे दिया, पहले तो ये E1 एक सर्कल बनेगा, एक सर्कल है, सर्कल के एक पॉइंट दे दिया आपको, फिक्स पॉइंट एक आर दे दिया। इस आर पॉइंट से तो अपन ऐसे इन्फानाइट ऐसे इन्फानाइट लाइन सेगमेंट पास करवा सकते हैं, है ना। तो ये सब का सब जो लाइन सेगमेंट बनेगा ना, इन सबके ये सब किसको रिप्रेजेंट करेंगे, F2 सेट को रिप्रेजेंट करेंगे। Let E2 be the set of the mid point of the line segment, और उसमें भी अपन को मिड पॉइंट का मिड पॉइंट अगर पता हो तो उसके लिए अपन को E2 उसका लोकस आएगा। ये तो ये, ये तो जनरल बात बोल दी मैंने, है ना। इसमें से अगर कोई एक पर्टिकुलर लाइन ड्रॉ करे, पर्टिकुलर पॉइंट are दे रखा है, इसके लिए बात करें अगर अपन, ये पॉइंट कितना है वन कोमा वन है, और ये सेंटर आ जाएगा इसका जीरो कोमा वन, इसके मिड पॉइंट पे अपन डाला कोड, तो ये मिड पॉइंट, मिड पॉइंट का लोकस निकालना है तो एच कोमा के कैसे निकालेंगे जी, कोई भी ये आपके पास कोड था, यही तो साफ साफ पता है कि आ, इसके सेंटर को अगर मैंने O बोला तो slope of M O into slope of M R is equal to कितना आएगा, माइनस वन, क्योंकि दोनों लाइन क्या आपस में परपेंडिकुलर। तो यहाँ से निकाल लो आप, के माइनस वन अपॉन में एच इंटू में के माइनस वन अपॉन में h minus one is equal to minus one. तो यहाँ पे के माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस में h into h minus one. H K को एक्स वाई में रिप्लेस कब करते हैं, जब एच के को छोड़ के बाकी सारे कांस्टेंट होती है। ये ई टू बन के आएगा आपके पास। ई टू कितना आ गया, x square plus y square minus का एक्स माइनस का टू वाई और plus one is equal to zero. ये ई टू बन के आ गया और ये ई वन आ गया। अब अपन ऑप्शंस में खेल सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन क्या रखा है, the point minus two comma seven lies on E one, minus two comma seven, तो माइनस टू आ जाएगा फोर और सेवन, सेवन माइनस वन कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा माइनस का फोर्टी, तो, तो ये जीरो आ गया। तो ये तो पॉइंट इस सर्कल पे लाई करेगा। इसने क्या बोल रखा है, लाइज इन ई वन, मतलब सर्कल के अंदर होना चाहिए, सर्कल के अंदर थोड़ी है यार, ये सर्कल के अंदर नहीं है, तो ये गलत हो गया। The point four comma five seven comma five does not lie in E two, तो four comma five seven comma five put करो, फोर कोमा फाइव पुट करेंगे तो सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव और ये forty nine upon twenty five minus में four comma five minus fourteen comma five plus one, ये आ जाएगा आपके पास ई टू। इसका वैल्यू निकाल लो क्या आ रहा है, तो ये twenty five L C M sixteen plus forty nine minus का ट्वेंटी माइनस का सेवेंटी और प्लस का ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ से कितना ये नाइन्टी आया है ना, और ये कितना आ जाएगा ना नौ छः पंद्रह और चार एक पाँच और एक छः, सिक्सटी फाइव हो गया, प्लस ट्वेंटी फाइव अगर करेंगे अपन तो ये तो कितना आ जाएगा एट्टी हंड्रेड, ये तो पॉजिटिव आ गया। तो पॉजिटिव आ गया तो इसने क्या लिखा हुआ है, does not lie in E two, सही तो है, ये स्टेटमेंट सही है आपका, अंदर नहीं लाई कर रहा है। The point one by two comma one lies in one by two comma one, तो वन बाई टू कोमा वन को अगर चेक करेंगे इसमें तो one by four plus one minus one by two minus two plus one, तो ये वन वन टू ये cancel out, one by four minus तो ये माइनस का वन बाई टू मतलब नेगेटिव आ गया तो अंदर लाई करेगा, लाइज इन लिखा है तो सही है। The point zero comma three by two does not lie in E one, तो zero comma three by two तो ये तो जीरो ही आ गया, थ्री बाई टू माइनस वन तो कितना आ जाएगा ना वन बाई टू, तो plus one by four minus forty negative है तो अंदर लाई करेगा, और इसने क्या बोल रखा है डज नॉट लाई, तो ये गलत हो गया। तो बी और सी आपके फाइनल आंसर्स आ जाएंगे बेटा इसके। चलिए जी नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस में क्या दिया हुआ है, let S be the set of all column matrices B one B two B three such that तीनों के तीनों बिलोंग कर रहे हैं रियल वैल्यूज को and the system of equations in real variables ये दिया हुआ है हैज एटलीस्ट वन सॉल्यूशन। यार ये ना मतलब आप ना, क्योंकि देखो मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट, मैट्रिक्स मान के चलो, मैट्रिक्स आपके जेई पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, पहले बोलता हूँ, और अच्छी अच्छी प्रॉब्लम बन के आती है। अगर अपन इस आ, क्या बोलते हैं सिस्टम ऑफ इक्वेशंस वाले से बात करना किस टाइप की प्रॉब्लम बढ़ रही है, तो पहला तो ये क्या बोल रहा है ना, थ्री सिस्टम ऑफ इक्वेशन या फिर थ्री प्लेन्स दिए हुए हैं अपन को, और थ्री प्लेन्स के बारे में बोला हुआ है एटलीस्ट वन सॉल्यूशन। कुछ भी सॉल्यूशन कमेंट करने से पहले सबसे पहले अपना काम क्या होता है ना कि इनके जो कोफिशिएंट है एक्स वाई जेड से जो डिटर्मिनेंट बनेगा उसकी वैल्यू चेक करेंगे सबसे पहले अपन। सबसे पहला काम अपना यही होता है एक्स वाई जेड की कोफिशिएंट लेते हुए अपन को वैल्यू चेक करना। तो पहला काम अपन वही करते हैं। मैंने डेल्टा इक्वल टू उसको बोल दिया, क्या क्या वैल्यू आएगी, ये माइनस वन, ये टू, ये फाइव, ये टू, ये माइनस फोर, ये थ्री, ये वन, ये माइनस टू, ये टू, ठीक है। इक्वल टू कितना आ जाएगा ना, ये माइनस वन इंटू में माइनस का एट और प्लस का सिक्स, माइनस का टू इंटू में फोर माइनस का थ्री और प्लस का फाइव इंटू में माइनस का फोर प्लस फोर, तो ये तो जीरो ऐसे ही हो गया। यहाँ कितना बचेगा, यहाँ माइनस प्लस टू बचेगा, यहाँ पे माइनस टू बचेगा, इसका मतलब जीरो आ गया।
सुनना बड़ा ध्यान से, अब जो मैं लाइन बताने वाला हूं ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब डेल्टा जीरो होता है ना, डेल्टा जीरो होता है तब दो टाइप की पॉसिबिलिटी होती है अपने पास। दो टाइप की कौन कौन सी पॉसिबिलिटी होती है, या तो होता है नो सॉल्यूशन, कोई सॉल्यूशन नहीं आता है, या तो क्या होता है नो सॉल्यूशन, या फिर क्या होता है इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन। ये दो कंडीशन आती है, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन। अब इसने क्वेश्चंस में बोल ही दिया कि has at least one solution, कम से कम एक सॉल्यूशन तो होना चाहिए। इसका मतलब नो सॉल्यूशन वाला केस करेंगे अपन रिजेक्ट। कौन सा एक्सेप्ट करेंगे, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन। और फॉर इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन ये वाला एक्सेप्टेबल जब हुआ, for infinite infinite many solution many solution, इसके लिए क्या कंडीशन है ना, डेल्टा जीरो तो होता ही है, एंड और, और कंडीशन क्या लगाते हैं, delta one, delta two, delta three, इनको भी अपन जीरो करते हैं। ये इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस का कंडीशंस रहता है बेटा। अप्लाई करो, डेल्टा वन को जीरो करो, डेल्टा वन का मतलब है फर्स्ट कॉलम को B one B two B three बनाएंगे। तो आ, यहां कर देता हूं मैं, ये बी वन, ये बी टू, ये बी थ्री और बाकी सब तो यही रहेगा, टू माइनस फोर और माइनस टू और फाइव थ्री टू, है ना। इसको जीरो करते हैं, इसको जीरो करोगे तो क्या रिजल्ट मिल के आएगा आपके पास, रिजल्ट मिलेगा बी वन इंटू में माइनस का एट और प्लस का सिक्स, तो माइनस का टू, माइनस का टू इंटू में टू बी टू माइनस का थ्री बी थ्री और प्लस के फाइव इंटू में क्या मिलेगा ना, फाइव इंटू मिल जाएगा माइनस का two time B two plus का four time B three is equal to zero. थोड़ा और सिंप्लीफाई कर दो, बी वन के मल्टीपल में तो यही आएगा माइनस का टू बी वन, और कुछ आ रहा है क्या, नहीं। बी टू के मल्टीपल में क्या क्या आ जाएगा ना, बी टू के मल्टीपल में यहाँ से माइनस का फोर आया या माइनस का टेन आया, ठीक है। और बी थ्री के मल्टीपल में क्या आ जाएगा ना, बी थ्री के मल्टीपल में आ गया या प्लस का सिक्स आ जाएगा और यहाँ पे प्लस का ट्वेंटी आ गया, is equal to zero. Two से डिवाइड कर देते हैं तो ये thirteen B three is equal to B one plus का सेवन बी टू।
ये जो पर्टिकुलर कंडीशंस है ना बेटा, ये क्वेश्चंस में दिया हुआ है आपको। अच्छा दिया हुआ क्यों था? क्योंकि ये कंडीशंस लिखा हुआ था कि एटलीस्ट वन सॉल्यूशन, तो ये तभी पॉसिबल है जब मैं डेल्टा वन को जीरो करता, और डेल्टा वन को जीरो करते ये कंडीशंस आ गया। अब इस कंडीशंस को B one B two B three के लिए जो ऑप्शन आपका सेटिस्फाई कर रहा है वो ऑप्शन सही हो गया। बस इतना बस क्वेश्चंस बचाइए, कितना इजी क्वेश्चंस बन गया, कुछ नहीं था, अपन को डेल्टा जीरो करना था, फिर ये कंडीशंस लगा के इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन के लिए ये कंडीशन लगाते। अब आपको बस इस कंडीशंस पे ध्यान में रखना है, इस पर्टिकुलर कंडीशंस पे ध्यान में रखो और ऑप्शन चेक करते जाओ, कुछ नहीं बचा आप क्वेश्चंस के अंदर। चलो मैं एक एक करके ऑप्शन चेक करता हूं। ए ऑप्शन पे लेके आता हूं। ए ऑप्शन में क्या बोल रखा है भाई ने ना कि अगेन थ्री प्लेन्स दे रखे हैं, है ना, और चेक करने हैं आगे क्या, then which of the following system has at least one solution. वही चीज, मतलब इनमें से किसके लिए एटलीस्ट वन सॉल्यूशन होगा, अगर इसके लिए एटलीस्ट वन सॉल्यूशन आपको दे रखा है, इसके लिए दे रखा है तो ये कंडीशंस इसके लिए चेक करना, तो अगेन तो वही करेंगे, एक्स वाई जेड के कोएफिशिएंट देंगे, तो वन टू थ्री पहला तो आ जाएगा, डिटर्मिनेंट बनाएंगे delta is equal to one two three, और यहाँ पे कितना आएगा ना zero four five zero four five, और यहाँ पे वन टू सिक्स, यहाँ पे वन टू सिक्स। तो इसको चेक करो, ये वन इन टू में कितना आ जाएगा ना, ट्वेंटी फोर माइनस का टेन तो फोर्टीन, और इसके रेस्पेक्ट में चेक मत करो तो प्लस माइनस प्लस, तो प्लस वन के रेस्पेक्ट में ये कितना आ जाएगा ना, ये टेन माइनस का ट्वेल्व, तो ये फोर्टीन माइनस का टू मतलब ट्वेल्व, जो कि नॉन जीरो है। अच्छा यार ये तो बस कितना अच्छा बन गया। जब भी सिस्टम ऑफ इक्वेशंस में डेल्टा नॉन जीरो आता है तो आगे चेक करने की जरूरत नहीं होती है, क्या बोल देते हैं उसका, unique solution. Unique solution, unique solution होगा तो मतलब एटलीस्ट वन सॉल्यूशन तो होगा। तो ये तो फिर बी वन बी टू की वैल्यू पे डिपेंड नहीं कर रहा, कोई भी वैल्यू हो चलेगा, है ना, बिलोंग्स टू एस, एस मतलब इसी सेट में से है, तो ये तो सही ऑप्शन है, इसके लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ये ऑप्शन तो आपका ऐसे ही सही हो गया। बी पे आ जाओ, बी पे के लिए, बी के लिए मैंने अगेन वही डिटर्मिनेंट बनाएंगे पहले तो, तो बी ऑप्शन पे आते हैं। अगेन डिटर्मिनेंट बनाया मैंने one one three, delta is equal to one one three, और यहाँ पे फाइव टू सिक्स फाइव टू सिक्स और यहाँ पे minus two minus one minus three, minus two minus one minus three. अब आ, इसकी वैल्यू चेक करो, इसकी वैल्यू चेक करेंगे तो क्या आ जाएगा ना, वन इंटू में माइनस का सिक्स प्लस का सिक्स माइनस का वन इंटू में माइनस का फिफ्टीन प्लस का ट्वेल्व प्लस का थ्री इंटू में माइनस का फाइव प्लस का फोर, ये जीरो हो गया। यहाँ पे कितना बचेगा थ्री, ये माइनस का थ्री, तो ये तो जीरो आ गया। अच्छा, सेकंड ऑप्शन के लिए डेल्टा जीरो हो गया, जो क्वेश्चंस में कंडीशंस दिया था ना वो का वो कंडीशंस बन के आ गया। अब इस टाइप की कंडीशंस के लिए अपन क्या करते आ रहे हैं कि delta one delta two delta three को जीरो करेंगे अपन, है ना। तो for at least one solution, for at least one solution क्या चीज चेक करेंगे, डेल्टा वन को जीरो करो, डेल्टा टू को करो, डेल्टा थ्री को करो, इनको करो। डेल्टा वन को जीरो करेंगे तो यही लिख दो B one B two B three, B one B two B three और one two minus one three six minus three is equal to zero. तो ये जब जीरो हुआ तो बी वन इंटू में कितना आ जाएगा ना, माइनस का सिक्स प्लस का six, okay B one into में माइनस का सिक्स प्लस का सिक्स और माइनस वन इंटू में ये गया माइनस का थ्री बी टू और माइनस का six B three plus three into में माइनस का बी टू और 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 माइनस का टू बी थ्री। यहाँ से अगर आप देखोगे तो जीरो ही बन गया, माइनस माइनस प्लस, तो ये थ्री बी टू के मल्टीपल में क्या क्या आ रहा है ना, बी टू के मल्टीपल में आ रहा है, अच्छा ये तो आ, ये तो जीरो ही होगा ऑलवेज, क्योंकि अगर मैं इसको थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा, ये तो ऑलवेज जीरो होगा, तो इसको चेक करने की जरूरत नहीं थी। डेल्टा टू को चेक करते हैं, डेल्टा टू को चेक करते हैं। तो डेल्टा टू को जब मैंने चेक किया, डेल्टा वन तो क्या होगा ना बेटा, इसको अगर मैं कॉलम टू को अगर थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो कॉलम थ्री अपने आप बन के आ गया, तो ये तो आपस में क्या है ना सेम टाइप के दोनों हैं, या फिर कॉलम थ्री से थ्री बाहर ले लो आप तो वो सेम बनेगा, तो ये तो ऑलवेज जीरो होगा, बी वन बी टू पे डिपेंड नहीं करेगा। डेल्टा टू के लिए अगर अपन निकालें तो one five minus two, one five minus two, ये बी वन, ये बी टू, ये बी थ्री, और इधर आ जाएगा three six minus three, three six minus three. अब इसको सिंप्लीफाई अगर अपन करें तो वन इन टू में कितना आ जाएगा ना, माइनस का three B two plus minus का सिक्स बी थ्री और माइनस का बी वन इंटू में माइनस का फिफ्टीन और प्लस का ट्वेल्व और प्लस का थ्री इंटू में फाइव बी थ्री प्लस का two B two is equal to zero. Simplify कर दो। बी वन के मल्टीपल में क्या क्या आ रहा है, बी वन के मल्टीपल में यहाँ पे फिफ्टीन आएगा, ये लिख दो आप। बी टू के मल्टीपल में क्या क्या आएगा ना, बी टू के मल्टीपल में यहाँ से माइनस थ्री और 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 यहाँ से प्लस का फिफ्टीन, नहीं नहीं प्लस का सिक्स, और बी थ्री के मल्टीपल में, बी थ्री के मल्टीपल में यहाँ से माइनस का सिक्स आया और यहाँ से कितना आ जाएगा ना, प्लस का फिफ्टीन आ जाएगा, इक्वल टू जीरो कर दिया। बस अब इसको चेक करना है कि जो गिवन कंडीशन थी उसको सेटिस्फाई कर रहा है क्या। हाँ जी, तो ये जो कंडीशंस दिए है अपन को, इसको अगर चेक करें अपन तो फिफ्टीन बी वन प्लस का थ्री बी टू और कितना बचेगा ना, नाइन बी थ्री। तो थ्री से मैं डिवाइड कर देता हूँ तो five B one plus B two plus three B three is equal to zero. और अपन को जो इक्वेशंस मिला था B one B two B three में वो ये मिला था, तो ये वाला इक्वेशन स्टार वाला और ये वाला सेम तो नहीं है, सेम नहीं है, इसका मतलब ये वाला बी ऑप्शन भी गलत हो गया, इसके भी इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन नहीं हो सकते। ठीक है, चलो कौन सा फिर ऑप्शन आएगा, बी चेक कर लिया, ये नहीं हुआ बी, सी वाले पे आते हैं। सी वाले को अगर थोड़ा सा आप देखोगे ना बड़ा, तो बस कुछ नहीं, मैनिपुलेशन है और कुछ भी नहीं है सी के अंदर। यहां से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूं तो क्या बनेगा ना सी के अंदर, यहां से माइनस कॉमन ले लेंगे तो x minus two y plus five z, C के अंदर x minus two y plus five z is equal to minus का बी वन, ठीक है। और यहां से मैं क्या लेता हूं, टू कॉमन लेता हूं, तो x minus five two y plus five z, x minus two y plus five z is equal to B one by two. और ये आपका दिया ही हुआ है x minus two y plus five z equal to B three, x minus two y plus five z is equal to B three, ये आपको दे ही रखा है। ये तीनों किस टाइप के प्लेन है, तीनों पैरेलल प्लेन्स है। एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट सेम है, कांस्टेंट टर्म अलग है, तो तीनों पैरेलल प्लेन्स है। तीन पैरेलल प्लेन्स में एक प्लेन, दूसरा प्लेन, तीसरा प्लेन, थ्री पैरेलल प्लेन्स में बोल रहा है at least one solution, at least one तो नहीं होगा, फिर वो कोइंसाइड करेंगे तो इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशंस होंगे, है ना। तो फोर At least one solution all three planes should be coincides. बस ये कंडीशंस लगा देंगे। ये कंडीशंस लगाने के लिए आपके तीनों इक्वल होने चाहिए। माइनस का b one is equal to ये बी टू आएगा, b two by two is equal to b three, ठीक है। तो यहाँ पे बी वन कितना आ गया ना, या फिर ऐसे निकाल लो, ये बी वन आ गया और बी टू कितना आ जाएगा ना, बी टू आ जाएगा माइनस का two b one, b three कितना आ जाएगा ना, माइनस का बी वन। अब जो इक्वेशन दे रखा है उसमें पुट करो, सेटिस्फाई कर रहे हैं क्या। इक्वेशन था thirteen b three, thirteen b three is equal to b one plus seven b two. तो ये थर्टीन इंटू में माइनस का बी वन और ये बी वन और बी टू कितना आ जाएगा ना, माइनस का fourteen b one, b two equal to minus का two b one, b three equal to b one. तो ये माइनस का थर्टीन बी वन और ये माइनस का थर्टीन बी वन दोनों इक्वल आ रहे हैं। हाँ, तो इसका मतलब अगर ये सेटिस्फाई कर रहा है कंडीशंस को तो ये भी आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये भी आपका फाइनल आंसर में काउंट करेंगे, ठीक है। ए हो गया, सी हो गया, डी पे आओ। डी में पहला काम तो वही एक डिटर्मिनेंट बनाएंगे अपन वन टू फाइव का डी के लिए, डेल्टा वन टू फाइव का, और दूसरा जीरो टू जीरो थ्री का, टू जीरो थ्री का, और फिर होगा वन फोर माइनस फाइव का, वन फोर माइनस फाइव का। तो इसके रेस्पेक्ट में करते हैं, माइनस टू इंटू में और कितना आ जाएगा ना, माइनस टेन माइनस थ्री, और जीरो के रेस्पेक्ट में करना ही नहीं है, माइनस फोर के रेस्पेक्ट में ये उड़ा दो, थ्री माइनस का टेन, तो, तो कितना आ जाएगा थर्टीन ट्वेंटी सिक्स, यहाँ कितना बच गया ना आ, सात तो ये कितना आ जाएगा ना, ट्वेंटी सिक्स सात प्लस का ट्वेंटी एट, मतलब टू आ गया, टू आ गया तो नॉन जीरो आ गया। जब डेल्टा नॉन जीरो आता है तब तो क्या बोलते हैं अपन, इसका यूनिक सॉल्यूशन होगा। यूनिक सॉल्यूशन होगा तो इसमें तो डिपेंड नहीं करेगा, तो सारी B one B two B three की वैल्यूज पे एक्सेप्टेबल होगा। तो ये वाला आंसर भी आपका सही आ गया, तो नोट डाउन कर सकते हो बेटा। हाँ जी, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे देखो क्या दिया हुआ है, काफ़ी इजी क्वेश्चन था यार ये तो। Consider two straight lines each of which is tangent to both the circles. मतलब जो अपना कॉमन टेंजेंट का कंसेप्ट होता है ना बेटा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है आपका। कॉमन टेंजेंट में करते क्या है अपन ना, कि जितने जो दो कर्व रहते हैं दोनों कर्व के लिए टेंजेंट लिखते हैं, और वो टेंजेंट लिखते हैं किसमें बेटा, ये चीज़ सबसे ध्यान में रखना आप, स्लोप फॉर्म में लिखते हैं। किस फॉर्म में लिखते हैं? स्लोप फॉर्म में अपन दोनों के लिए टेंजेंट का इक्वेशन लिखते हैं। सर्कल दिया हुआ है, सर्कल के लिए स्लोप फॉर्म में टेंजेंट क्या होता है, y is equal to m x plus r into square root में वन प्लस एम स्क्वायर, ये वाला रहता है। तो ये तो आ जाएगा y is equal to m x, यहाँ पे r का वैल्यू कितना वन बाई रूट टू है, क्योंकि ये आर स्क्वायर होता है, तो ये one by root two square root का one plus m square, equation number one आ गया। दूसरा क्या दिया हुआ ना, and the parabola y square is equal to four a x, तो पैराबोला के लिए होता है y is equal to m x plus में ए बाई एम, तो यहाँ पे आ जाएगा y is equal to m x, a का वैल्यू कितना है वन वन बाई एम, है ना, ये इक्वेशन नंबर टू आ गया। दोनों में क्या है ना, y is equal to m x, y is equal to m x तक सब चीज़ें सेम है, तो इनकी कांस्टेंट टर्म को कंपेयर कर दो। कंपेयर भी कैसे करो, दोनों तरफ स्क्वेयरिंग कर दो आप, तो इस तरफ स्क्वेयरिंग करेंगे तो one by two into one plus m square is equal to one by m square. तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा m की power four plus m square minus का two is equal to zero. M square के अंदर क्वाड्रेटिक है तो ये तो आ जाएगा एम स्क्वायर प्लस टू और m square minus one is equal to zero. ये कभी जीरो होगा नहीं, एम स्क्वायर का वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकता, ये एम इज इक्वल टू कितना देगा, प्लस माइनस वन देगा। किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर दो, इसमें पुट करना ईजी है, है ना, इसमें स्क्वायर रूट वगैरह इसमें पुट करो तो कितना आ जाएगा, दो इक्वेशन, एक तो अगर माइनस वन पुट किया तो y is equal to minus x minus one, equation number three, एक तो ये बन गया, एक y is equal to plus one put किया तो ये आ गया। ये दो टेंजेंट्स आ गए। कहां तक क्वेश्चन था, कंसिडर टू स्ट्रेट लाइंस, तो दोनों स्ट्रेट लाइंस अपने पास ये बन के आ गई।
Each of which is tangent to circle and parabola. आगे क्या बोला है, लेट दीज लाइंस, तो ये दोनों टेंजेंट्स है, intersect at a point Q। तो पहले Q पॉइंट निकाल लेते हैं। Q पॉइंट के लिए क्या हो जाएगा ना, दोनों को अगर निकालें अपन, दोनों को अगर जोड़ेंगे तो y कोऑर्डिनेट कितना आ जाएगा ना, जीरो आ जाएगा, है ना। Y कोऑर्डिनेट जीरो आ गया। X कोऑर्डिनेट फिर जीरो किसी में पुट करेंगे तो आ, आ, x का वैल्यू कितना आ जाएगा ना, ये इधर गया माइनस वन, तो ये माइनस वन आ जाएगा। तो माइनस वन कोमा जीरो क्या आ गया ना, इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गया, क्यू पॉइंट निकल के आ गया। Consider the ellipse whose centre is at the origin. एक इलिप्स को अपन को ऐसे एज्यूम करना है, उस इलिप्स के लिए क्या क्या कंडीशन है ध्यान से सुनते रहना मेरा। इलिप्स के लिए एक चीज तो दिया हुआ है कि उसका जो सेंटर है ना वो तो बोला हुआ है ओरिजिन, ठीक है। दूसरा चीज क्या कंडीशन दिया हुआ है, and whose semi major axis O Q. अगर क्यू पॉइंट ये है तो ओ क्यू डिस्टेंस कितना आएगा ना, वन आएगा। ये सेमी मेजर एक्सिस है, सेमी मेजर एक्सिस का मतलब स्मॉल ए का वैल्यू है, है ना। If the length of the minor axis, minor axis का मतलब होता है टू बी, टू बी का वैल्यू कितना दिया हुआ है ना अपने पास, रूट टू दिया हुआ है, रूट टू दे दिया तो बी इक्वल टू कितना आ गया ना, बी इक्वल टू आ जाएगा वन बाई रूट टू, ठीक है। तो अपन इलिप्स बना सकते हैं। इलिप्स अगर आप ड्रॉ करोगे तो ये इलिप्स बन के आएगा, ठीक है। इस इलिप्स में क्या क्या चीज़ दे रखा था आपको कि सेंटर आपका ओरिजिन बोला हुआ था, ए का वैल्यू आपके पास वन था तो ये वन कोमा जीरो आ जाएगा, ये माइनस वन कोमा जीरो आ जाएगा, बी का वैल्यू जीरो कोमा ये वन बाई रूट टू आ गया, ये जीरो कोमा माइनस का वन बाई रूट टू आ गया। पहले तो एसेंट्रिसिटी निकाल लेते हैं। एसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला क्या रहता है ना, अच्छा इसका इलिप्स अगर लिखें तो x square by a square मतलब one plus y square by b square मतलब one by two is equal to one. ये इलिप्स बन गया है। इस इलिप्स के लिए अगर एसेंट्रिसिटी लिखूं तो स्क्वायर रूट का one minus b square by a square, तो वन बाई रूट टू आ गया। क्या क्या ऑप्शन दिया हुआ है? First option for the ellipse eccentricity one by root two सही है, and the length of the latus rectum, latus rectum का जो लेंथ होता है ना वो होता है टू बी स्क्वायर बाई का ए, बी स्क्वायर करेंगे तो वन बाई टू, ए का वैल्यू वन, वन आएगा, वन ही दिया हुआ है, एसेंट्रिसिटी भी सही है, फर्स्ट ऑप्शन सही आ गया। फॉर द एलिप्स एसेंट्रिसिटी दिया हुआ वन बाई टू, तो वन बाई टू एसेंट्रिसिटी तो होगा ही नहीं, निकाल लिया अपने एसेंट्रिसिटी, तो ये गलत हो गया, ठीक है। सी क्या दिया हुआ ना, सी और डी में से कोई एक सही होगा, और क्या है, area of the region bounded by the ellipse between the line x is equal to one by root two से लेके x is equal to one. तो दो लाइन बना दो, x is equal to one by root two, ये x is equal to one by root two से लेके x is equal to one, मतलब ये टेंजेंट ये आ गई, इन दोनों के बीच का ये वाला रीजन आएगा, इस वाले रीजन को फाइंड आउट करना है। तो इलिप्स क्या होता है ना, इस एक्स एक्सिस के अबाउट बेटा सिमेट्रिक होता है, जितना पार्ट ऊपर होता है उतना उतना पार्ट नीचे होता है। तो किसी एक पार्ट को फाइंड आउट करके टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अपन ऐसे लिख सकते हैं required area is equal to two times कहाँ से कहाँ तक, वन बाई रूट टू से लेके वन तक, और ये x की वैल्यू है तो यहाँ पे लिखूंगा डी एक्स बेटा। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा आपको। ये x की वैल्यूज यहाँ पे dx, तो यहाँ पे टर्म भी x के टर्म्स में आएगा, तो इसको आप सिंप्लीफाई कर लो, ये बनेगा x square plus two y square is equal to one. तो वाई स्क्वायर कितना आ जाएगा ना, one minus x square by का टू, और y कितना आ जाएगा ना वन बाई रूट टू और स्क्वायर रूट का वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये कैंसिल आउट, तो रूट टू आ जाएगा बाहर। और इसका अगर मैं इंटीग्रेशन करूँ ना बेटा, इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा ना एक्स बाई टू, और ये सेम लिखेंगे plus one by a square, तो वन बाई वन और sine inverse x by a, और पूरे में वन बाई रूट टू से लेके वन तक। तो रिक्वायर्ड एरिया वो root two times one put करेंगे तो ये जीरो आ जाएगा, ये वन पुट करेंगे, अच्छा ए का वैल्यू कितने यहाँ पे वन है बेटा, यहाँ पे वन, तो साइन इनवर्स एक्स आ गया। ओके, ये अगर वन पुट करेंगे तो पाई बाई टू आया, माइनस का sign, one by root two put करोगे तो ये वन बाई टू, तो वन बाई रूट टू आ जाएगा। तो ये ये वन बाई टू पुट किया तो कितना आएगा वन माइनस वन बाई, तो ये वन अपॉन रूट टू और ये भी वन अपॉन रूट टू, तो ये कितना आ जाएगा ना one by two, one by four आ गया, और प्लस का ये पाई बाई फोर आ जाएगा। तो ये root two times four LCM आ जाएगा, ये ये यहाँ पे कितना बचेगा pi by two minus pi by four, तो पाई बाई फोर बचा, तो pi minus one by four आ जाएगा। तो ये तो कितना आ जाएगा pi minus one by two root two आ जाएगा, pi minus two by two root two, ये पाई बाई फोर बचा, ये कहाँ गड़बड़ हुआ है, pi one by root two put करेंगे तो ये वन बाई रूट टू, ये one by root two, one by two into two, one by four, one put करेंगे तो ये पाई बाई टू और तो ये पाई बाई टू आ गया, माइनस का one by root two put किया तो ये pi by four, one by four, तो ये pi by four minus one by four, तो pi minus one by four, तो ये pi minus one by two root two. तो कहीं ना कहीं तो मिस्टेक कर रहे हैं अपन कोई ना कोई तो। यस, मिस्टेक क्या कर रहे हैं अपन ना कि ये जो यहाँ पे one by two a into में साइन इनवर्स एक्स आएगा, तो ये फिर क्या हो जाएगा ना, ये रूट टू टाइम्स और वन पुट करेंगे तो ये जीरो आ जाएगा, ये वन बाई टू इंटू में साइन इनवर्स वन कितना आ जाएगा ना, पाई बाई टू आ गया, माइनस का टाइम्स ये कितना आ जाएगा ना वन बाई टू, तो ये one by root two, one by root two, one by four plus one by two into में पाई बाई फोर, तो ये pi by four minus pi by eight, तो ये पाई बाई एट बचेगा माइनस वन बाई फोर बचेगा, तो ये पाई माइनस का टू बाई का एट, एट का आ जाएगा फोर रूट टू, तो ये सही है फिर, ठीक है, सी ऑप्शन सही है बेटा। तो ए और सी इसके फाइनल आंसर्स हो जाएंगे। वो फॉर्मूला एक बार सही से चेक कर लेना बेटा। हाँ जी, अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। अगले वाले क्वेश्चंस में क्या दिया हुआ है ना, let S T R be non zero complex numbers, S T R तीनों के तीनों कॉम्प्लेक्स नंबर है, and L be the set of solutions z is equal to x plus iota y of this equation. इस इक्वेशन के जितने भी सॉल्यूशन है उसको L से डिनोट किया हुआ है, उसको L से डिनोट कर दिया। यार ये जो आपको सिंबल देता है ना बेटा, इन सिंबल्स पे ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। वो सिंबल से अपन को थोड़ा कंफ्यूजन करने की ट्राई करता है, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए आपके साथ। आपको एक, एक, एक ये जो इक्वेशन दिया हो ना, ये इक्वेशन ही रामबाण है इस क्वेश्चन का, ये इक्वेशन ही सब कुछ देगा अपन को। तो S Z plus T Z bar plus में R is equal to zero. यहाँ पे बड़ा ये जो एस टी आर है ना, ये कोई कांस्टेंट नहीं है, एस टी आर भी नॉन जीरो कॉम्प्लेक्स नंबर्स है। नॉर्मली अपन ये सिंबल्स एस टी आर कांस्टेंट के फॉर्म में यूज करते हैं, तो अपनी मेंटलिटी कांस्टेंट वाली लेते रहती है इनको लेके, तो आपको कॉम्प्लेक्स नंबर की फॉर्म में इनको लिखना है। तो एज्यूम कर दो तीन कॉम्प्लेक्स नंबर, एस को मैंने लिख दिया A one plus iota B one, टी को लिख दो आप, टी को लिख दो A two plus iota B two और आर को लिख दो A three plus iota B three. ये मैंने लिख दिया एस टी आर। अब अगर मैं इस वाली इक्वेशन में पुट करता हूँ, मतलब A one plus iota B one into में जेड बोला हुआ है एक्स प्लस आयोटा वाई और टी कितना है आपके पास A two plus iota B two और जेड बार कितना है एक्स माइनस का आयोटा वाई और आर कितना है A three plus iota B three. यार अब ना इतना लिखने के बाद तो है ना हर एक बच्चे के माइंड में यही चीज़ आ रहा होगा कि जब ये चीज़ लिखा हुआ है कॉम्प्लेक्स नंबर है तो सबके माइंड में ये चल रहा होगा क्यों ना रियल पार्ट और कॉम्प्लेक्स इमेजनरी पार्ट को कंपेयर कर दूं, दोनों पार्ट इस तरफ तो जीरो प्लस आयोटा जीरो है तो जीरो जीरो होंगे, तो इस तरफ इमेजनरी और रियल पार्ट निकाल लो आप। तो इसके लिए पहले मल्टीप्लाई करो ए वन एक्स है ना, मैं रियल रियल पार्ट लिख रहा हूँ ठीक है पहले, तो ये ए वन एक्स आएगा, आयोटा आयोटा वाला माइनस का बी वन वाई आएगा, प्लस में यहाँ से ए टू एक्स आएगा और इमेजनरी वाला आयोटा आयोटा ये माइनस माइनस प्लस बन जाएगा बी टू वाई, ठीक है, और ये प्लस का A three is equal to zero. थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो, थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो, तो सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे x के मल्टीपल में क्या है ना, x के मल्टीपल में a one plus a two है, a one plus a two into x, और y के मल्टीपल में क्या है ना, y के मल्टीपल में बी टू माइनस का बी वन है, b two minus b one है y के मल्टीपल में, और प्लस का कितना है a three is equal to zero. ये एक क्या है बेटा इक्वेशन, x और y के अंदर है तो एक स्ट्रेट लाइन है, है ना, एक्स वाई में है, बाकी तो कांस्टेंट है, है ना। आप आप ये जो भी मार रहे हो ना a one a two b one b two, ये सारे के सारे क्या है ना कांस्टेंट है, ठीक है, सारे के सारे क्या है कांस्टेंट है। दूसरा अगर मैं इमेजनरी पार्ट वाला कंपेयर करूं तो इमेजनरी पार्ट वाला कंपेयर करेंगे तो कितना आएगा, एक तो आपका ए वन वाई और यहां से प्लस का बी वन एक्स, यहां से माइनस का ए टू वाई प्लस का बी टू एक्स और प्लस का B three equal to zero. तो यहाँ पे ए, एक्स के मल्टीपल में कितना आ जाएगा ना, एक्स के मल्टीपल में कुछ गड़बड़ हुआ है क्या ना, ठीक है जो भी है, एक्स के मल्टीपल में कितना है ना a one plus b one, A one plus B two, ये ए वन वाई और बी वन एक्स, इधर से माइनस का ए टू वाई और प्लस का बी टू एक्स प्लस का बी थ्री। तो एक्स के मल्टीपल में कितना आ जाएगा ना, A one plus B two, और वाई के मल्टीपल में कितना आ जाएगा ना, यहाँ से वाई के मल्टीपल में A one minus A two, Y के मल्टीपल में A one minus A two. अच्छा एक्स के मल्टीपल में सही नहीं लिखा, एक्स के मल्टीपल में B one plus B two आएगा, एक्स के मल्टीपल में B one plus B two into X और वाई के मल्टीपल में A one minus A two into Y और प्लस का B three is equal to zero. ये दूसरा इक्वेशन है। अब है ना यार अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस क्या वो समझने की ट्राई करो आप। एल क्या बोला हुआ ना, एस इसका सॉल्यूशन है और इस इक्वेशन के सॉल्यूशन का मतलब है इन दो स्ट्रेट लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। तो एल क्या मतलब हुआ, एल इक्वल टू क्या है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। सिंपल भाषा में लिख देता हूं मैं, point of intersection of lines one and two. First और सेकंड लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है आपका एल, जो चीज फाइंड आउट करना है। तो अब एक एक करके ऑप्शन पे चलते हैं अपन, है ना, और कैसे कैसे ऑप्शन को चेक करना है वो भी देखते जाओ आप। फर्स्ट ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन में बोल रहा है if L has exactly one element, एक एलिमेंट है, देन मोड एस मतलब magnitude of S not equal to magnitude of T, है ना। मैग्नीट्यूड ऑफ एस निकाल सकते हैं, मैग्नीट्यूड ऑफ टी ये बराबर नहीं होना चाहिए। अब यार एक चीज मैं आपको बताने की ट्राई करता हूं यहाँ पे, ऑप्शन से कैसे खेलना है, कैसे मैथमेटिकल कैलकुलेशन करना है, वो दिमाग में आना चाहिए आपके। नॉट इक्वल टू लिखा हुआ है, ये लेके आना है। ये मैथमेटिकली कब लेके आए, जब अपन स्टार्ट इससे चीज से करें। नॉट इक्वल टू क्या नहीं होना चाहिए, exactly one element. Exactly one element का मतलब एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आना चाहिए, है ना। देन ये लिखा हुआ है, तो यार आ, इसका मतलब ये दो आ, दोनों लाइन इंटरसेक्ट कब करेगी, जब ये दोनों लाइन पैरेलल नहीं होगी, क्योंकि नहीं भी यूज करना, नॉट इक्वल टू भी यूज करना है, तो नॉट इक्वल टू कब यूज करेंगे, जब दोनों लाइन पैरेलल नहीं होगी। तो लाइन इक्वेशन या फिर बोल दो lines one and two are not parallel, चेक कर लो, पैरेलल नहीं है, पैरेलल होती तब क्या करते हैं, अपने कोफिशिएंट कंपेयर करते हैं, A one plus A two by B one plus B two equal to B two minus B one by A one minus A two. अब ये नहीं है तो नॉट इक्वल टू लगा दो, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे इधर आएगा ए वन स्क्वायर माइनस का ए टू स्क्वायर, इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो बी टू स्क्वायर माइनस का बी वन स्क्वायर, इसको इधर लेके आओ, A one square plus B one square not equal to B two square plus A two square. A one square plus B one square का मतलब क्या हो गया ना, A one square plus B one square क्या होगा, मोड एस का होल स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा ना, मोड टी का होल स्क्वायर। तो इस दिस तरफ कर सकते हैं mod S is not equal to mod T, इसका मतलब लाइंस पैरेलल नहीं है तो आपस में इंटरसेक्ट जरूर करेगी। तो exactly one element A option आपका सही है और ये कंडीशन लिखा हुआ then तो ये कंडीशन अपन को मिल गया। चलो ठीक है, यहां तक। बी ऑप्शन पे देखो, बी ऑप्शन में क्या दे रखा है, if mod S is equal to mod T. अच्छा इसका मतलब क्या है, अगर मैं इसका उल्टा करूं, ये जो फर्स्ट ऑप्शन की है ना इसका उल्टा करूं, इसका मतलब क्या है, lines are parallel, lines parallel होगी है ना। तो if mod S is equal to mod T then L has infinite many solution. नहीं यार, एक भी सॉल्यूशन नहीं होगा। अरे जब लाइन पैरेलल है तो कोई सॉल्यूशन आएगा क्या, नहीं आएगा। तो ये गलत हो गया, ये क्या हो गया ना, गलत हो गया। The number of elements in L intersection this, L intersection का मतलब क्या है, ये ये किसको डिनोट कर रहा है, ये डिनोट कर रहा है सर्कल को। सर्कल और लाइन का जो point of common point of intersection, अरे इनके बीच में ये इंटरसेक्शन का मतलब है कॉमन निकालना, इंटरसेक्शन का मतलब क्या है, कॉमन निकालना। एक तो किसके बीच में, लाइंस के बीच में, दूसरा ये किसको डिनोट कर रहा है, एक सर्कल को डिनोट कर रहा है बेटा। ऐसा अगर मैं इसको लिखूं, ये लिखा हुआ था, ये लिखा हुआ था, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं ना, इसको ये लिख सकते हैं, ये एक सर्कल को डिनोट कर रहा है, है ना। उस सर्कल का सेंटर कितना है, वन कोमा माइनस वन, और रेडियस कितना है, फाइव है। अब जो एल लाइन है, एल लाइन आपकी किसी भी टाइप की हो सकती है। अगर लाइंस कोइंसाइड कर जाए, है ना, अगर दोनों लाइंस कोइंसाइड कर जाए तो तो दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलेंगे, है ना। If both lines both lines are coincides, अगर दोनों लाइन कोइंसाइड कर जाएगी तब तो ये मिलेगा, तब तो मैक्सिमम कितने पॉइंट्स मिलेंगे, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन लाइन और सर्कल, टू मैक्सिमम पॉइंट्स मिलेंगे, है ना। एट मोस्ट निकालना है। अगर लाइंस डिफरेंट है तो ये सर्कल बना, है ना, लाइंस अलग अलग टाइप की है, पैरेलल होगी तो वो वाला केस नहीं है ना, ये ये इस टाइप से, वो फिर कट ही नहीं कर पाएगी, फिर तो पैरेलल आप बना ही नहीं सकते, फिर तो वो क्या करेगी ना, तीनों चीज़ एक साथ कट ही नहीं कर पाएंगी, है ना। तो अब यहाँ पे कितना पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलेगा, वन। तो एटमोस्ट कितने मिलेंगे आपको, टू ही मिल सकते हैं। और इसमें क्या लिखा हुआ है, एटमोस्ट टू, तो ये भी सही है। If L has more than one element, more than one element कब होंगे, मोर देन एलिमेंट वन तभी होंगे जब लाइंस करेगी कोइंसाइड, लाइंस कोइंसाइड्स करेगी, और लाइंस जब कोइंसाइड करती है तो कितने पॉइंट्स आते हैं, इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन आते हैं। इसमें भी लिखा हुआ है L has infinite many elements, तो ये सही है। तो ए सही है, सी सही है, डी सही है, बी को छोड़ के आपके सारे के सारे ऑप्शन सही है बेटा। चलिए जी अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। अगला वाला क्वेश्चंस क्या दिया हुआ है ना यार, इसमें ना एक पॉइंट है जो बच्चों को थोड़ा कंफ्यूज करता है, वो मैं पहले डिस्कस कर लेता हूं आपके साथ। यहाँ पे जब तक ऐसा लिखा रहता है ना, जब तक ऐसा लिखा रहता है limit x tends to a, बच्चों को कोई दिक्कत नहीं होता, क्योंकि बच्चे थोड़ा सा ना कई बार चीज़ें याद रखनी भी लग जाते हैं, दो चीज़ें दो काफ़ी बार दिखने लगती है ना, वो माइंड में याद भी होने लग जाती है। यहाँ पे अपन को ये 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 चीज़ याद रहता है कि यार ये तो वेरिएबल होता है, ये कांस्टेंट होता है। यहाँ पे आके बच्चे फिर कंफ्यूज होते हैं, एक टी लिख दिया, एक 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 एक्स लिख दिया, मतलब एक्स को ऑलवेज अपने वेरिएबल मानते चलते हैं। ऐसा नहीं होता बेटा, जो स्टार्टिंग में लिखा होता है ना वो वेरिएबल होता है, और जो बाद में लिखा होता है वो कांस्टेंट होता है। ये चीज़ आप ध्यान में रख लो। तो ये तो यहाँ पे टी वेरिएबल है, यहाँ पे क्या है, टी वेरिएबल है, यहाँ पे क्या है, टी वेरिएबल है। एक्स क्या है, एक तरह से कांस्टेंट है बेटा, एक्स क्या है, कांस्टेंट है। तो अगर टी को रिप्लेस किया मैंने एक्स से तो एफ एक्स साइन एक्स और यहाँ पे t f x sine x zero point zero form बन गया, तो एल एच रूल लगेगा, है ना। तो यहां अपन अगर by L H rule, by L H rule zero by zero form बन रहा है। अब एल एच रूल में अपन ऊपर भी डिफ्रेंशिएट करेंगे, लेकिन डिफ्रेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में करते हैं, जो वेरिएबल होता है उसके रिस्पेक्ट में करते हैं। तो यहाँ पे टी वेरिएबल है तो अपन करेंगे differentiate with respect to t बेटा, टी के रेस्पेक्ट में करेंगे। तो टी के रेस्पेक्ट में किया तो यहाँ पे दिए तो एफ एक्स तो कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का कांस्टेंट और लिमिट तो सेम रहेगा, limit t tends to x ये तो सेम रहेगा, कांस्टेंट का कांस्टेंट रहेगा, साइन टी का कितना आ जाएगा, कोस टी आ जाएगा, माइनस का साइन, फिर एफ ऑफ टी का कितना आ जाएगा, एफ डैश टी बन जाएगा, और इनटू में साइन एक्स कांस्टेंट है तो इसको ऐसे रखा, एक्स कांस्टेंट है बेटा, है ना, डिवाइडेड बाई टी आपका वन हो जाएगा, एक्स तो कांस्टेंट है उसका जीरो हो गया, is equal to sine square x.
Is equal to sine square x. T की जगह एक्स पुट करो तो f x into cos x minus का f dash x into sine x is equal to sine square x. या नेगेटिव से मल्टीप्लाई किया तो f dash x sine x minus में f x cos x is equal to minus का साइन स्क्वायर एक्स। अब यहां पे ना आपको एक चीज ध्यान में आ रहा होगा बेटा, पहले इसको डिफ्रेंशिएट किया, इसको सेम रखा, फिर इसको सेम रखा और इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया, है ना। ऐसे ही ना साइन का कोस एफ एक्स का ये, तो एक तरह से ये और बीच में माइनस भी है, अगर प्लस होता है तो अपन इंटू करते, बीच में माइनस है तो मैं इससे डिवाइड कर दूं। अगर आप ये चीजें ध्यान में आनी चाहिए आपके यार, ये जो मैनिपुलेशंस है ना, देखो मैथ्स के अंदर क्वेश्चंस टफ क्यों होते हैं, बार बार बोलते रहता हूं मैं, टफ क्या, जहां पे मैनिपुलेशंस में आप अटकते हो, बाकी सारी चीजें सेम है यार। ये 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 कंसेप्ट है, ये ये सेम रहेगा, ये जो अभी बता रहे हैं आपको। अब कोई क्वेश्चंस वो दूसरा बनाएगा, मैनिपुलेशंस में आपको फंसा देगा। अब ये सब चीजें सीखने, यहाँ पे आपको एफ डैश एक्स और यहाँ पे एफ एक्स दिखाई दिया, यहाँ साइन यहाँ कोस, बीच में माइनस, मतलब डिवीजन रूल लगेगा डिफरेंशिएशन का, ये क्लियर होना चाहिए। तो यहाँ पे इससे अगर मैं डिवाइड करूँ तो ये क्या बन के आएगा, f dash x into sine x minus का f x into cos x divided by का sine square x is equal to minus one. इस चीज को मैं ये, ये लिख सकता हूँ ना, डिफरेंशिएशन है f x upon sine x का, f x upon sine x का is equal to minus one. करो इसको, साइन स्क्वायर एक्स इंटू में sine x into f dash x minus में f x into cos x, तो ये तो चीज ऊपर लिखा हुआ है, तो इसको दोनों तरफ आप इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट करो, डिफरेंशिएट किया फिर इंटीग्रेट किया तो यही बन के आएगा f x upon sine x is equal to minus का एक्स प्लस का सी, ये बन के आ गया। सी का वैल्यू निकालने के लिए एक कंडीशंस दिया ही हुआ है, ये कंडीशंस क्या है कि x को अगर आप पाई बाई सिक्स पुट करते हो तो y को minus pi by twelve put करोगे, बस ये अप्लाई करो। x को अगर मैं पाई बाई सिक्स पुट करता हूं तो माइनस का पाई बाई ट्वेल्व और ये पाई बाई सिक्स पुट किया तो ये one by two is equal to minus का पाई बाई सिक्स प्लस सी, ये माइनस का पाई बाई सिक्स तो ये कैंसिल आउट, सी का वैल्यू जीरो आ गया, सी जीरो आ गया तो एफ एक्स क्या बन के आया, माइनस का एक्स साइन एक्स। इतना बड़ा कुछ एक्सपेरिमेंट सिंप्लीफाई करने के बाद में ये एफ एक्स का रिजल्ट मिल के आ गया मेरे को। अब तो आगे है ना, अब आगे नॉर्मल कैलकुलेशन आपके पास नॉर्मल कैलकुलेशन बचा हुआ है, ऑप्शन एक एक करके चेक कर सकते हैं अपन। चलो ए ऑप्शन पे देखो, F of pi by four पे वैल्यू पूछा हुआ है, तो आप निकाल लो f of pi by four कितना आ जाएगा, minus pi by four into one by root two, और ये कितना दिया हुआ है, प्लस दिया हुआ है, तो गड़बड़ हो गया, गलत आ गया। दूसरे वाले में f x is equal to, यार ये जो चीज दिया हुआ है ना, ये कुछ बच्चों के तो देखते माइंड में आ गया होगा, है ना। ये जो अपन बाइनोमियल थ्योरम चैप्टर में और लिमिट में भी पढ़ते हैं, एक्सपेंशन पढ़ते हैं ना जो अपन, उससे रिलेटेड आप बहुत इजीली कर सकते हो। आप इसको, आप एफ एक्स को लिखो, माइनस का एक्स साइन एक्स माइनस का x sine x is less than क्या था, एक्स की पावर सिक्स, एक्स की पावर फोर बाई सिक्स माइनस का एक्स स्क्वायर। मैं क्या करता हूं ना, माइनस एक्स से डिवाइड करता हूं, क्योंकि x किसको बिलोंग कर रहा है, x बिलोंग कर रहा है जीरो और पाई के बीच में। माइनस एक्स नेगेटिव आएगा तो आपका साइन चेंज कर देगा, तो ये sine x is greater than एक एक एक्स कम होगा, एक्स क्यूब बाई सिक्स है ना, और माइनस का, सॉरी माइनस साइन भी तो लगेगा ना, तो ये तो ये बन जाएगा माइनस का एक्स क्यूब बाई का सिक्स और ये प्लस का एक्स बन गया। थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, sine x is greater than ये x minus x cube six को क्या लिख सकते हैं अपन, थ्री फैक्टोरियल बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, थ्री फैक्टोरियल। यार इसको एक्सपेंड करो, ये क्या आएगा, x minus x cube by three factorial plus x की power five by five factorial minus x की power seven by seven factorial, ये चलता रहेगा ऐसे। तो साफ साफ दिख रही है तो बड़ा ही आएगा, क्योंकि x बिलोंग कर रहा है जीरो और पाई के बीच में। तो ये तो आप एक्सपेंशन से आराम से समझ सकते थे, बी ऑप्शन सही है। There exist alpha belongs to zero से pi such that f dash g alpha का वैल्यू जीरो आएगा। तो मैं क्या करता हूं ना, एफ डैश एक्स देखो क्या है, एफ एक्स था आपके पास में माइनस का x sine x, f dash x क्या आएगा ना, माइनस का एक्स कोस एक्स और माइनस कितना आ जाएगा ना, साइन एक्स। अगर मैं एफ डैश अल्फा करूं तो कितना आ जाएगा ना, माइनस का अल्फा कोस अल्फा माइनस का sine alpha is equal to zero. ये देखना है, tan alpha equal to minus alpha, alpha belongs to zero और पाई के बीच में कोई सॉल्यूशन मिल रहा है क्या, ये चेक करना है मेरे को। तो सिंपली यार दो दो कर्व दे रखा है, दोनों कर्व को आप ग्राफ बनाओ और किसके बीच में, जीरो और पाई के बीच में। तो ये पाई बाई टू आ गया और ग्राफ की स्ट्रक्चर कुछ ऐसे बनेगी, जीरो और पाई बाई टू के बीच में, और यहाँ पे पाई आ, ऐसे जाता है ना, ये ऐसे आ गया। अब, अब क्या है ना, ये तो आ गया टेन अल्फा का, और माइनस अल्फा ग्राफ ये आएगा, माइनस अल्फा ग्राफ ऑब्वियसली इस पॉइंट एक पॉइंट पर कट कर रहा है एटलीस्ट वन पॉइंट, और यही बोला हुआ है there exist alpha belongs to this, सही तो है। और ये तो साफ साफ दिख रहा है यार, f of pi by two पे वैल्यू निकालो, डबल डिफरेंशिएट पाई बाई टू पे, तो एफ एक्स तो अपने पास ये है ही, एक बार डिफरेंशिएट ये कर दिया, डबल डिफरेंशिएट कर दो इसको, डबल डिफरेंशिएट करेंगे तो एक्स साइन एक्स माइनस का कोस एक्स माइनस का कोस एक्स, और इन दोनों को अगर मैं ऐड करूं तो एक्स साइन एक्स ये cancel out, f x plus f double dash x कितना आ जाएगा ना, माइनस का टू टाइम्स कोस एक्स आ गया। पाई बाई टू पे वैल्यू निकालोगे तो ये जीरो वैल्यू आएगी, और यहाँ पे कितना दे रखा है, जीरो दिया हुआ है, तो ये भी सही है। तो बी सी डी आपके फाइनल आंसर्स आ जाएंगे बेटा, ये फाइनल आंसर काउंट करेंगे अपन, टिक मार सकते हो आप। हाँ जी, अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। अगले वाले क्वेश्चंस में क्या है ना, अब आपके, आ, न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो गए, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन है ना बेटा, आपको क्या कंसेप्ट सिखाने की ट्राई कर रहा है। इसने ये जो लिखा ना वन प्लस रूट थ्री, ये तो जस्ट कंफ्यूज करने के लिए लिखा है, ये तो कांस्टेंट है, बाहर रखो आप, कंफ्यूज मत होना। मतलब मैं आपको चीज़ें सिखाने की ट्राई कर रहा हूँ, कहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं रहा, ये तो जस्ट सिंपल कंफ्यूज कर रहा है, बाहर पढ़ो तो यहाँ पे वन लिखा हुआ है। अगर इस टाइप की टर्म हो रहा ना कि जैसे मतलब, आ, लीनियर टर्म पे पावर है वो फ्रैक्शनल की फॉर्म में दे रखी है, आप ना एक कंसेप्ट याद रखना, आप इस टाइप की क्वेश्चंस में always, always linear one upon linear two की फॉर्म में बनाने की ट्राई करना, linear one upon linear two की फॉर्म में बनाने की ट्राई करना। ऐसा क्यों करोगे आप? इसमें जैसे ही आप, आ, जैसे एक को दूसरे के नीचे लेके आओगे तो यहां पे मेरे को क्या करना पड़ेगा ना कि, आ, x प्लस वन की पावर मेरे को सिक्स और लगाना पड़ेगा यहाँ पे, तो सिक्स से मैं, आ, सिक्स से मैं डिवाइड करूंगा, सिक्स से मैं मल्टीप्लाई, यहाँ पे एट बन जाएगा, तो ये x प्लस वन की पावर सिक्स, तो यहाँ पे ये linear one upon linear two की पावर बन गई, और यहाँ पे कितने बनी एट, एट को बाहर निकालेंगे तो टू बाहर आ जाएगा। आप समझना ध्यान से, कुछ बच्चों की नहीं समझ में अभी भी। लीनियर वन लीनियर टू की फॉर्म में बनाने का, आ, फायदा ये है ना कि इसको जैसे ही आप डिफ्रेंशिएट करोगे ना, ये ऑलवेज बन के आता है, ऊपर तो कांस्टेंट आएगा और नीचे लीनियर टू का स्क्वायर आएगा। ये फायदा है, ये कंसेप्ट है बेटा, कंसेप्ट तो ये है।
आप लीनियर वन लीनियर टू में बनाओ और एक टर्म अगर स्क्वायर बन के बाहर निकल रही ना आपका आंसर आ जाएगा, बस आपका सिंप्लीफाई हो गया। जैसे मैं करके दिखाता हूँ, मैंने लिमिट को सेम रखा जीरो से वन बाई रूट टू, ये तो कांस्टेंट है मेरे लिए, इसको मैंने कोई दिक्कत नहीं, एक बार ऊपर रख दिया है ना। नीचे मैंने मैनिपुलेशंस कर रहा हूँ, मैं ध्यान रखना। ये x प्लस वन है कि पावर कितना है, टू है। मैंने x प्लस वन की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई किया है ना, और सिक्स से ही डिवाइड कर दिया, सिक्स से ही डिवाइड कर दिया। होल पावर कितना दिया हुआ है, वन बाई फोर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, इंटू डी एक्स। अब इस चीज़ को अगर आप ध्यान से देखोगे ना, <laughs> कैंसिल आउट मत कर देना, फिर तो कोई मतलब ही नहीं बना। अब इस चीज़ को थोड़ा सिंप्लीफाई करें या ना, ये ऊपर वही रखो वन प्लस रूट थ्री, नीचे क्या आ जाएगा ना, ये जो इसको एक साथ लिखो और ये मिला के लिख दो, तो ये कितना बन जाएगा, x प्लस वन की पावर एट बन गया, इंटू में ये कितना बन गया ना, one minus x, x plus one का होल पावर सिक्स, पूरे का पावर कितना है वन बाई फोर। तो ये वन बाई फोर इंटू में इस पे लगाएंगे तो कितना बनेगा, टू पावर बनेगा। तो इसको आप वन बाई रूट थ्री को तो बाहर निकालो, ठीक है, जीरो से वन बाई रूट टू, ऊपर डी एक्स आया, नीचे कितना आएगा ना, एक्स प्लस वन की पावर एट, बाहर निकालेंगे तो कितना आएगा, टू बाहर आया, यहाँ पे क्या बचा ना, one minus x, x plus one का पावर सिक्स बाई फोर मतलब थ्री बाई टू। अब ध्यान से सुनो बेटा, लीनियर अपॉन लीनियर, और जो जो नीचे लीनियर लिखा है ना वो डिनोमिनेटर में आ रहा है उसका स्क्वायर डी एक्स अपॉन ये, और ये सीधे बना था कांस्टेंट अपॉन लीनियर टू का डिफरेंशिएशन, तो ये बन के आ गया। इसका मतलब इसको टी पुट कर दो आप ऑलवेज बेटा, यही चीज करना है इस टाइप के क्वेश्चंस में। आइडेंटिफिकेशन क्या है, फ्रैक्शनल पावर अगर दिखाई दे तो ठीक है, इसको टी पुट करो तो one minus x, x plus one को अगर मैंने टी पुट किया, नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाले को ऐसे ही रखा, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे माइनस वन माइनस का साइन, वन माइनस एक्स को ऐसे ही रखा और इसका डिफ्रेंशिएशन वन आ जाएगा, इंटू में d x is equal to d t आ गया। ये सिंप्लीफाई करेंगे ये तो आ जाएगा माइनस का x minus one minus one plus का x divided by x plus one का whole square, d x is equal to d t. X x cancel out हो जाएगा, कॉन्स्टेंट बचा माइनस टू, लेकिन यहाँ पे माइनस टू मेरे को नहीं चाहिए तो माइनस टू से डिवाइड कर दो, d x upon x plus one का होल स्क्वायर कितना आ जाएगा ना, माइनस का one by two into d t आ गया। तो ये क्या बन के आया, ये क्या बन के आया, ये जी सिंप्लीफाई करना पड़ेगा बेटा, ये वन प्लस रूट थ्री तो बाहर रखो, इंटीग्रेशन का लिमिट भी चेंज करना पड़ेगा। x जब जीरो है, x जब जीरो है तो ये वन बनेगा, और x जब वन बाई रूट टू है, अच्छा वन बाई रूट नहीं वन बाई टू है यार, अभी कंफ्यूजन हो जाता। वन बाई टू तो one minus one by two, one plus one by two, तो ये तो कितना आ जाएगा ना, वन बाई थ्री आ जाएगा। कितना आ जाएगा ना, वन बाई का थ्री आ जाएगा, ठीक है, ओके। और यहाँ पे डी एक्स अपॉन ये कितना, माइनस का one by root two, minus का वन बाई टू, और ये डी टी, तो ऊपर तो आएगा डी टी, नीचे क्या बचेगा ना, टी की पावर थ्री बाई टू। तो इसको सिंप्लीफाई कर लो, इसका क्या आ जाएगा ना, ऊपर टी की power minus three by two plus one, तो वन अपॉन टी की पावर वन बाई टू और माइनस वन बाई टू है ही, माइनस वन बाई टू नीचे बनेगा, तो ये तो कैंसिल आउट, और इसका होल पावर क्या है, वन से लेके वन बाई थ्री, और इंटू में वन प्लस रूट थ्री है ही, वो लिख देंगे अगले अगले स्टेप में, वन प्लस रूट थ्री, यहाँ पे वन बाई थ्री पुट करोगे तो one upon one upon root three आ जाएगा और माइनस का वन आ गया, तो ये तो रूट थ्री माइनस वन, ये रूट थ्री प्लस वन, तो थ्री माइनस वन कितना आ जाएगा, टू आंसर आ जाएगा। यस, टू आंसर इसका फाइनल आंसर आ गया। तो ये तो root three plus one just last में मैनिपुलेशन सही हो जाए आपका, उसके लिए दिया हुआ था, तो नोट डाउन कर लो बेटा इसको। चलो जी अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। अगले वाले क्वेश्चंस में क्या क्या दिया हुआ ना, let P be a matrix of order three into three such that all the entries in P are from the set this। मतलब तीन नंबर अपने पास माइनस वन जीरो वन, इन तीनों में से इन तीनों का यूज करते हुए अपन को एक थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स बनाना है। Then the maximum possible value of the determinant of P, फिर उससे जो मैट्रिक्स से जो डिटर्मिनेंट बनेगा उसका मैक्सिमम क्या वैल्यू हो सकता है इस इन सबको यूज करते हुए। तो यार एक चीज तो आपको आप मतलब मैट्रिक्स का मेरा मैट्रिक्स पी को मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, मैट्रिक्स बनाओ या डिटर्मिनेंट बनाओ एक ही बात है, क्योंकि डिटर्मिनेंट निकालना लास्ट में, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ A one A two A three B one B two B three C one C two C three. ये जो नाइन एलिमेंट्स है, इन नाइन एलिमेंट्स को अपन को इसमें से सेलेक्ट करना है। तो यार साफ साफ बात है, रिपीटेशन तो अलाउड होगा पक्का का पक्का, मतलब इसने नहीं लिखा क्वेश्चंस में, लिखी तो ये तो कॉमन सेंस है। रिपीटेशन अलाउड नहीं करोगे तो माइनस वन जीरो वन तो एक एक बार ही लिखा, एक ही कोई रो या कॉलम फिल हुआ, बाकी सारा फिर क्या करोगे। तो इसका मतलब रिपीटेशन तो अलाउड है, रिपीटेशन अलाउड है। तो मैक्सिमम क्या वैल्यू हो सकता है उस पर अपन कमेंट करते हैं। तो उसके लिए पहले मैंने इसको सिंप्लीफाई किया, इन्हीं सब पे अपन काम चलेगा अपना। तो P कितना आ जाएगा आपके पास, A1 के रेस्पेक्ट में कितना आ जाएगा ना, B2 सी थ्री माइनस का C two B three minus के ए टू के मल्टीपल में कितना आ जाएगा ना, B one C three minus का B three C one plus में ए थ्री के रेस्पेक्ट में कितना आ जाएगा ना, B one C two minus का बी टू सी वन, ये बन के आ गया। ओके, इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूं, प्लस प्लस वाले एक तरफ लिखें A one B two C three और ये माइनस ये माइनस तो ये minus minus plus A two B three C one और ये plus A three B one C two minus के कौन कौन से आ जाएंगे, A one C two B three और minus minus plus A two B one C three और A three B two C one, ये चीज़ बन के आया। अब इसका अपन को क्या निकालना ना, मैक्सिमम वैल्यू निकालना है। यहाँ पे मैं एक वर्ड यूज कर रहा हूँ बेटा, मैक्सिमम। अब समझना थोड़ा सा अपन मैनिपुलेशंस कैसे करते हैं मैथ्स के अंदर, मैक्सिमम आते ही। मैक्सिमम निकालने के लिए जो जो पॉजिटिव वाले टर्म्स हैं उनका तो मैक्सिमम वैल्यू लेंगे और जो जो नेगेटिव वाले टर्म्स है उनका मिनिमम वैल्यू लेंगे, है ना। नेगेटिव का मिनिमम और मैक्सिमम, पॉजिटिव का मैक्सिमम। तो अब ये सोचने वाली बात ये थी यार कि मैक्सिमम वैल्यू तो क्या हो सकती है, माइनस वन जीरो और वन का मल्टी, क्योंकि मल्टीप्लाई तीन नंबर का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो मैक्सिमम वैल्यू तो क्या हो सकती है, वन वन हो सकती है, वन होगी उससे कम ही रहेगी, तो लेस देन और इक्वल टू वन, ये भी लेस देन और इक्वल टू वन, ये भी लेस देन और इक्वल टू वन। और जो माइनस में टर्म हो रही है ना वो सबसे कम वैल्यू होनी चाहिए। सबसे कम वैल्यू क्या हो सकती है, सबसे कम वैल्यू इसकी हो सकती है greater than और equal to minus one, greater than और equal to minus one, greater than और इक्वल टू माइनस वन, क्योंकि माइनस वन से बड़ी टर्म रहेगी या फिर माइनस वन रहेगी। तो इसका मतलब equal to equal to word use करें अगर अपन, तो ये तो आ जाएगा थ्री और ये कितना आ जाएगा ना माइनस थ्री, तो कितना वैल्यू आ गया, सिक्स वैल्यू आ गया। कहने को सिक्स बोल दिया, लेकिन ये पॉसिबल है क्या यार? पॉसिबल है क्या का मतलब है कि अगर मैं इसको थ्री लूंगा, इसका मतलब ये भी वन, ये भी वन, ये भी वन, तो इसका मतलब इन तीनों का मल्टीप्लाई करें तो दो बार तो A one A two A three आएगा, मतलब ये आएगा A one A two A three, B one B two B three, C one C two C three, और सबका मल्टीपल कितना आ जाएगा ना, वन आ जाएगा। क्यों वन आ जाएगा? क्योंकि ये भी वन, ये भी वन, ये भी वन, तो यहां से तो वन आया है ना। इसको आपने minus one minus one minus one लिया तभी जाके तो माइनस थ्री बना है, तो इन सब का मल्टीपल कितना आएगा, ये minus one minus one minus one तीन बार मल्टीप्लाई किया तो माइनस वन, इसका मतलब यहाँ पे आएगा A one A two A three, B one B two B three, C one C two C three, यहाँ पे कितना आएगा ना, प्लस कर देते हैं ना, ठीक है प्लस कर देते हैं, नहीं प्लस मत करो, ठीक है ये हो गया। ये ये तो माइनस वन मिला, ये प्लस, ये, ये प्लस वन, ये माइनस वन, तो ये पॉसिबल है क्या? नहीं है, कॉन्ट्राडिक्शन आ गया, कॉन्ट्राडिक्शन आ गया। इसका मतलब ये minus six, sorry plus six possible नहीं है मैक्सिमम वैल्यू, तो फाइव हो सकता है क्या? फाइव होने के लिए आप दिमाग लगाओ थोड़ा सा, फाइव होने के लिए इनको तो थ्री रखा मैंने पॉजिटिव वालों को, तो इनमें से किसी एक को जीरो कर दिया। सपोज करो मैंने इसको जीरो कर दिया, इसको जीरो का मतलब A two B one C three को मैंने जीरो किया, इसके जीरो का मतलब कोई ना कोई एक तो जीरो होगा, अरे कोई ना कोई एक का जीरो का मतलब है कि बी वन जीरो मान लो, बी वन अगर जीरो है ना तो ये टर्म जीरो होगा, यहाँ कहीं ना कहीं भी बी वन आएगा, ये बी वन तो ये भी फिर जीरो होगा, तो इसका मतलब फाइव तो कभी नहीं बन सकता। ये अगर जीरो होगा तो फिर उस वहां से भी एक जीरो होगा, इसका मतलब वहां से टू यहां से माइनस टू, तो two minus two equal to four, ये फोर पॉसिबल है, क्योंकि यहां से भी वन वन लेते हो, यहां से माइनस वन माइनस वन तो वो भी प्लस वन, और इधर से भी प्लस वन, तो ये पॉसिबल है फोर। और आप देख भी सकते हो यहाँ पे वन रखा मैंने, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन वन वन, इसके रेस्पेक्ट में करो, ये माइनस वन प्लस वन, तो यहाँ पे ये माइनस वन प्लस वन थे तो कैंसिल आउट, यहाँ पे ये प्लस वन कर दो, ये प्लस वन करेंगे तो ये वन प्लस वन ये टू बन जाएगा, तो ये आ जाएगा, है ना, ये वन के रिस्पेक्ट में, तो फिर ये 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 जीरो बन गया यार, तो ये गड़बड़ होगी। ये वन के रिस्पेक्ट में ये तो जीरो हो गया, यहाँ पे तो एक किसी एक को माइनस कर दो, इसको अगर मैंने माइनस किया ना तो ये माइनस वन और ये भी माइनस वन, तो ये वन इंटू माइनस का टू, तो इसको माइनस कर दो तो ये माइनस वन, तो प्लस का फिर वन इंटू में ये वन, ये वन बनेगा, ये प्लस वन बनेगा, अच्छा इसको मैं प्लस वन करूँ तो कोई फर्क पड़ेगा क्या? इसको प्लस वन करने पे इसको इसको तो हट गया, ये माइनस वन और माइनस वन, ये ठीक है। अब इसके रेस्पेक्ट में ये ये गया तो ये वन, हाँ ये आ गया, ठीक है, ये ये वाला चीज़ बन के आएगा। इसको आ, इसका वैल्यू फोर आ रहा है तो ये फोर पॉसिबल हो जाएगा अपना, नोट डाउन। मतलब मैं एक जस्ट एक एग्जांपल बताने की ट्राई कर रहा था। हाँ जी, अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। अगले वाले क्वेश्चंस में क्या दिया हुआ ना, let x be a set with exactly five elements. X के पास क्या है ना, कोई एक सेट है जिसमें फाइव एलिमेंट्स है, मान लेते हैं A one, A two, A three, A four, A five, and Y be the set with exactly seven elements. तो वाई के अंदर सेवन, तो B one, B two, B three, B four, B five, B six और B seven. If alpha is the number of one one function from x to y, x से y में क्या निकालना है ना, one one function find out करना है बेटा। तो ध्यान से सुनो इस चीज़ को। तो यार काफ़ी बार इस कंसेप्ट पे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं बेटा। तो पहले तो x के अंदर तो क्या कहना, A one, A two, A three, A four, A one, A two, A three, A four, A five, और इसके अंदर सेवन है, B one, B two, B three, B four, B five, B six, B seven. सुनना बड़ा ध्यान से मेरा, मेरे को बनाना है one one function. One one function का मतलब है डोमेन से एक ही, डोमेन से एक ही लाइन निकलनी चाहिए और वो इनमें से कहीं पे भी जा सकती है, है ना। तो कहने का मतलब पहले, और यहां से सारे के सारे एलिमेंट को रिलेट करवाना है डोमेन में से, तो पहले और डोमेन में एलिमेंट कितने हैं, पांच, तो इधर पांच ही लाइन खींचेंगे, तो इसका मतलब सात में से कोई पांच एलिमेंट ही रिलेट हो पाएंगे, सात में से कोई पांच एलिमेंट ही रिलेट हो पाएंगे। तो पहले तो सात में से पांच को सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो सेलेक्ट के लिए सेवन सी फाइव, जो पांच सेलेक्ट हो गए, सपोज करो ये पांच सेलेक्ट कर दिए मैंने, ऐसे ऐसे सेलेक्ट कर दिए, ये पांच ऐसे रो बना दी। अब ना ये A1 है, ये B1 के पास भी जा सकता है, B3, B4, B5, B7, इसके पास पांच पॉसिबिलिटी, फिर इसके पास फोर, थ्री, टू, वन, तो इन पे आपस में कितनी अरेंजमेंट हो जाएंगे, फाइव फैक्टोरियल। ये तो किस लिए आया, selection फ्रॉम y, और ये क्या आ जाएगा उनका ना अरेंजमेंट, ये क्या आ जाएगा ना उनका अरेंजमेंट। सेवन सी फाइव को सेवन सी टू बोल सकते हैं, तो seven into six by two, तो ये आ जाएगा थ्री, तो ये ट्वेंटी वन इंटू में फाइव फैक्टोरियल, ये चीज़ बन के आ गया। अल्फा बीटा क्या बोला हुआ है ना, आगे पढ़ते हैं। And beta is the number of onto function from y to x. Beta क्या बोल रखा है ना बेटा आपको, y to x बोला हुआ है। ये चीज़ बहुत मैटर कर रही है, कहाँ से किस से किस तक है। तो मैं एक तो y का बनाया, एक मैं x का बनाया। Y में तो वो आएगा B one, B two, B three, B four, B five, B six, B seven, और x में A one, A two, A three, A four, A five, ये चीज़ बन के आ गई। अब सुनना बेटा ध्यान से, मेरे को बनाना है ऑन टू फंक्शन। मेरे को क्या बनाना है, ऑन टू फंक्शन बनाना है। ऑन टू फंक्शन का मतलब क्या होता है ना कि जो को डोमेन है वो आइडेंटिकल किसके होना चाहिए ना, रेंज के होना चाहिए। यही होता है इसका फंडा। तो इसका मतलब को डोमेन आपका ये है, एक्स है, तो इसका हर एक एलिमेंट आपका रिलेट होना पड़ेगा, कोई छूटना नहीं चाहिए। जैसे इसमें आपने ये B three, sorry B two और बी सिक्स ये छोड़ दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ा, कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि काम चल गया। मेरे को वन वन बनाना था बस, एक एक बार हो गया। ऑन टू में ये सारे होने चाहिए। और ये कंडीशन तो फंक्शन का ही नहीं कि ये जो डोमेन वाले वो तो होंगे ही रिलेट, उस तरफ तो एरो निकलनी चाहिए। इसका मतलब इन सात को पांच में से डिवाइड करना है और हर एक हर एक एलिमेंट के पास कोई ना कोई होना चाहिए। इन सेवन को तो अपन ये बोल सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन, इसको ऐसे लिख सकते हैं distribution of seven objects in five things, और each one get each one get at least one, है ना। एक बार तो होना ही चाहिए रिलेट वो, क्योंकि आपका ऑन टू ये को डोमेन बराबर आनी चाहिए। तो सात को आपको अगर फाइव में करना है डिवाइड, तो आप डिस्ट्रीब्यूशन में क्या कर सकते हैं ना, ग्रुप वन है ना, ग्रुप वन क्या बना सकते हैं ना, ये वन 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 और सात में करना है तो चार और तीन सात, एक तो ये आ गया, पाँच में हो गया और सात हो गया। ये क्या कर सकते हैं ना, वन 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 तीन और चार सात। अगर मैं ऐसे कर दिया तो छः, एक ये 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 नहीं हो सकता, जीरो किसी में नहीं आ सकता, फिर तो वो रिलेट नहीं हो पाएगा, फिर वो ऑन टू फंक्शन नहीं बन पाएगा। ऑन टू के लिए एक एक तो होना ही चाहिए। तो ये दो आ गए, इसके लिए फिर क्या लिखेंगे अपन, आप इसको ऐसे लिख दो ग्रुप वन और प्लस में ग्रुप टू, है ना, ग्रुप टू, ग्रुप टू में क्या आ जाएगा ना वन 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 टू टू, ये आगे। तो इसके लिए तो क्या लिखेंगे ना, फैक्टोरियल सेवन फैक्टोरियल वन की पावर फोर इंटू फैक्टोरियल थ्री। बेटा ग्रुपिंग करना तो आता है ना, और ये जितनी पावर लगाते हो उससे डिवाइड भी करते हैं, ठीक है। पाँच का पाँच का अरेंजमेंट फिर किससे होगा, फाइव फैक्टोरियल से। इंटू में यहाँ पे कितना आ जाएगा ना, फैक्टोरियल सेवन और फैक्टोरियल वन की पावर थ्री इंटू फैक्टोरियल टू की power two into factorial three into factorial two, और यहाँ पे अरेंजमेंट कितना हो जाएगा फैक्टोरियल फाइव से, ये प्लस कर दिया। तो यार ये तो कितना आ जाएगा ना, सिंप्लीफाई करना अब तो seven into six into five, four factorial से थ्री कैंसिल आउट, थ्री इंटू टू, और प्लस में ये फाइव कॉमन ले लो, तो ये seven six five four, three factorial से कैंसिल आउट, ये two into two into two, तो ये दो बार ये कैंसिल आउट, ये थ्री, तो ये तो सिक्स से कैंसिल आउट, ये थर्टी फाइव, और ये कितना आ जाएगा ना फिफ्टीन, वन जीरो फाइव, तो ये तो आ गया one forty, one forty into five factorial. किसका वैल्यू है, बीटा का वैल्यू है, बीटा ये आ गया, और अल्फा आपने ये निकाला ही था, आपको क्या निकालना है, बीटा माइनस अल्फा, तो वन फोर्टी माइनस का forty one, one one nine into five factorial by five factorial, तो वन वन नाइन आपका फाइनल आंसर आ जाएगा एक सौ उन्नीस। बस ये लॉजिक याद रखो कैसे कैसे कर रहे हैं अपन। चलिए जी अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन क्या है, लेट एफ आर से R be a differentiable function with a conditions तो दे दिया अपन को, f of zero is equal to zero, ये तो कांस्टेंट निकालने की दिया, साफ साफ पता लग रहा है। और एक y is equal to f x satisfy the differential equation this d y by d x. यार ये ये कितना इजी क्वेश्चन दिया है, वेरिएबल सेपरेशन वाला है, वेरिएबल सेपरेशन का डिफरेंशियल इक्वेशन दिया हुआ है, तो, तो बहुत ईजी क्वेश्चन हो गया। D y by d x is equal to, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो कितना बन जाएगा, twenty five y square minus का फोर, वाई वाले टर्म एक तरफ करो तो डी वाई अपॉन में ट्वेंटी फाइव वाई स्क्वायर माइनस का four is equal to d x. दोनों तरफ क्या करेंगे, इंटीग्रेशन, यहाँ से ट्वेंटी फाइव बाहर लेंगे तो वन अपॉन ट्वेंटी फाइव बाहर आ गया, ये डी वाई अपॉन में वाई स्क्वायर माइनस में टू बाई फाइव का whole square is equal to d x.
ठीक है। ये सिंप्लीफाई करें अपन अगर, तो ये 25 इधर ले जाओ तो ये कितना आ जाएगा ना one upon two a, तो टू इंटू ए कितना है two by five, L N mod कितना लगेगा ना y plus two by five नीचे आएगा और y minus two by five ऊपर आएगा। फॉर्मूला याद कर लो बस बड़ा, is equal to twenty five x plus c आ जाएगा। अब c का वैल्यू निकालने के लिए इसने बोला ही हुआ है कि x को जीरो पुट करो तो y भी जीरो होगा, y zero हो गया तो ये दोनों सेम बन के वन बनेगा, एल एन वन जीरो, ये भी जीरो, तो c का वैल्यू जीरो आ गया। तो c को तो आप ऐसे ही भी हटा सकते हो, c को तो आप ऐसे ही हटा दो, आप तो ट्वेंटी फाइव एक्स लिख दो बस, है ना। यहाँ से L N y five y minus का टू और फाइव वाई प्लस का टू इज इक्वल टू कितना आ जाएगा ना, ये इस साइड आएगा तो फोर बाई फाइव इंटू में ट्वेंटी फाइव एक्स, तो कितना आ जाएगा ना ट्वेंटी एक्स आ गया। तो यहाँ से तो आप निकाल लो फाइव वाई माइनस का टू, फाइव वाई प्लस का टू is equal to ई की पावर ट्वेंटी एक्स। यहाँ पे आपको निकालना क्या है, limit x tends to minus infinity f x निकालना है। एफ एक्स मतलब मैंने वाई बांध रखा है, तो बस limit x tends to infinity लगा दो दोनों तरफ, तो limit x tends to minus infinity five y minus का टू, फाइव वाई प्लस का two, limit x tends to minus infinity e की पावर ट्वेंटी एक्स, तो ई की पावर माइनस इन्फिनिटी बनेगा जो कि क्या होता है जीरो होता है। ये तो वही बन गया, जीरो करेंगे तो five y is equal to two आ जाएगा, तो y is equal to कितना आएगा ना पॉइंट फोर आ जाएगा। तो पॉइंट फोर इसका फाइनल आंसर दिया है बेटा, इसको अपन नोट डाउन कर सकते हैं। हाँ जी, अगले वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले वाले में क्या दिया हुआ है, एफ एक फंक्शन है आर से आर, एफ एक फंक्शन है आर से R, be a differentiable function with f of zero equal to one दिया हुआ है, ठीक है, कांस्टेंट की वैल्यू निकालने के लिए, एंड सेटिस्फाइंग द इक्वेशन, एक इक्वेशन ये दिया हुआ ना, फंक्शनल इक्वेशन है बड़ा, इस टाइप के क्वेश्चन खूब आ रहे हैं, तो ध्यान से सुनो इस टाइप को कैसे सोल्व करते हैं। जो कुछ भी है इसी से सिंप्लीफाई करना है, ठीक है, जो कुछ भी अपन को दे रखा है इसी चीज से सिंप्लीफाई करेंगे। अब यार आ, ये चीज़ मेरे को मालूम है कि जीरो पे वैल्यू जीरो है, तो जीरो कब बनेगा ये? ये जीरो तब बनेगा जब मैं x और y दोनों को जीरो कर दूं, तब आपका ये बन जाएगा f ऑफ जीरो, ये f of zero into f dash zero और ये f dash zero into f of zero. F of zero का वैल्यू वन दे रखा है, तो ये one is equal to f dash zero plus f dash zero, क्योंकि एफ ऑफ जीरो भी वन है, तो इसका मतलब एफ डैश जीरो कितना आ गया ना, वन बाई टू आ गया। इसको मैं यूज कब करूंगा, एफ डैश जीरो का मतलब वाई को जीरो कर दो बस, वाई को जीरो करेंगे तो यहाँ पे एफ एक्स बचेगा और यहाँ पे कितना बच जाएगा ना, एफ एक्स इंटू में वाई को जीरो कर रहे हैं तो एफ डैश जीरो यहाँ से पुट कर रहा हूँ, ठीक है ना, और प्लस में f dash x into f of zero, तो ये तो आ जाएगा f x is equal to f dash zero कितना था वन बाई टू, तो ये एफ एक्स बाई का टू और ये प्लस में एफ ऑफ जीरो वन है तो ये एफ डैश एक्स, तो अपने पास बन गया आया f dash x is equal to f x by का टू। काफ़ी ईजी हो गया, इसको इसके नीचे लेके आओ बड़ा, f dash x by f x is equal to one by two, दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर दो बेटा, इंटीग्रेशन किया ना तो इसको अगर मैं टी मानूं तो ये क्या बन जाएगा, डी टी बन जाएगा, तो वन बाई टी ये तो आ जाएगा एल एन एफ एक्स, और ये क्या आ जाएगा ना ई की सॉरी ये आ जाएगा x by two plus constant. अब अगर मैं एफ एक्स लिखूंगा तो एफ एक्स कितना आ जाएगा ना, ई की power x by two into में ई की पावर सी आ जाएगा। अब इस कांस्टेंट की वैल्यू निकालने के लिए क्या दिया हुआ ना, अगर मैं x को जीरो पुट करता हूँ ना तो f ऑफ जीरो कितना अपने पास में वन है, तो यहाँ से f ऑफ जीरो ये तो कितना आ जाएगा वन आ जाएगा, ये e की पावर जीरो बना इंटू ई की पावर c, तो ये तो वन आएगा, one is equal to e की पावर c, तो साफ साफ पता है c को जीरो होना पड़ेगा तभी दोनों इक्वल हो पाएंगे। c जीरो हो गया तो अपने पास एफ एक्स क्या बन के आया, एफ एक्स आ गया ई की पावर एक्स बाई टू। और मेरे को निकालना क्या है, मेरे को निकालना है log ई बेस पे एफ ऑफ फोर, तो एफ ऑफ फोर कितना आएगा, एफ ऑफ फोर आएगा ई की पावर टू। अब एल एन लगा दो, L N f of four कितना आ जाएगा ना, टू आ जाएगा, तो टू इसका फाइनल आंसर हो जाएगा बेटा, टू इसका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। हाँ जी, अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं।
नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस में क्या दिया, let P be a point in the first octant whose image Q in the plane x plus y is equal to 3, that is the line segment PQ is perpendicular to the plane। अच्छा, ये तो इमेज का डेफिनेशन दिया है यार, मतलब आपको मैं अगर इससे समझाऊं, ये अगर आपका प्लेन है x plus y is equal to three, ऐसा नीचे भी बना हुआ है, ये अगर P पॉइंट है तो इसका इमेज ये Q होगा, तो ये PQ का होगा ना, परपेंडिकुलर होगा इसके, और PQ का जो मिड पॉइंट है वो इस प्लेन पे लाई करेगा, ठीक है, ये चीज़ लिखा हुआ है। ये जो Q है ना, ये क्या कर रहा है ना, lies on z axis, z axis पे लाई कर रहा है। Z axis पे कोई भी पॉइंट होता है ना, उसके कोऑर्डिनेट क्या होता है ना, जीरो कोमा जीरो कोमा, और z axis पे मान रहे हैं तो t मान लो, zero comma zero comma t होगा इसका क्यू कोऑर्डिनेट, क्यू के कोऑर्डिनेट ये हो गए। तो मैं पी के निकाल सकता हूँ, है ना। पी के मान लो कि आप एक्स वाई जेड है, तो आप आ, क्या लगा दो, इमेज वाला फॉर्मूला लगा दो। इमेज का फॉर्मूला क्या होता है ना, एक्स माइनस का जीरो बाई का वन, वाई माइनस का जीरो बाई का वन और जेड माइनस का टी बाई का zero is equal to minus two times, इसको पुट करेंगे तो जीरो जीरो ये टी आ गया, ये माइनस का थ्री आ जाएगा, डिवाइडेड बाई का टू आएगा, तो ये कैंसिल आउट, ये थ्री बचा, तो x का वैल्यू थ्री आ गया, y का वैल्यू थ्री आ गया और z का वैल्यू टी आ जाएगा। इसका मतलब जो p पॉइंट है वो आ गया थ्री कोमा थ्री कोमा टी, ये p पॉइंट आ गया अपने पास, t वेरिएबल में आ गया, ये आ गया p पॉइंट, ये आ गया q पॉइंट, ठीक है। अब आगे क्या दिया होना आगे अपने को, let the distance of P from the x axis, x axis से डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है ना बेटा, एक्स एक्सिस से कोई भी अपन डिस्टेंस निकालते हैं, सपोज करो आपके पास ये पॉइंट है एक्स वाई जेड ये माना था, है ना, इसका डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस क्या आ जाएगा ना, स्क्वायर रूट का वाई स्क्वायर प्लस का जेड स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा ना, वाई स्क्वायर जेड स्क्वायर कितना आ जाएगा, स्क्वायर रूट का nine plus t square is equal to कितना दिया हुआ फाइव, तो यहाँ से तो t square is equal to कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन मतलब सिक्सटीन, तो टी का वैल्यू आ जाएगा प्लस माइनस का फोर। लेकिन इसमें बोल दिया था कि टी अब फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो टी का वैल्यू फोर ही एक्सेप्टेबल होगा, टी का वैल्यू फोर एक्सेप्टेबल होगा तो पी पॉइंट कितना आ जाएगा ना आपके पास थ्री कोमा थ्री कोमा फोर, ये आ गया। आगे पढ़ो और, if R is the image of P in X Y plane, यार एक्स वाई प्लेन में इमेज क्या होता है ना, है ना, आर क्या है, Image of P in X Y plane. X Y plane में इमेज का मतलब है जेड एक्सिस को माइनस जेड कर दो बेटा, वाई जेड में ले रहे हैं तो एक्स को कर देंगे माइनस, ये चीज याद रखो आप बेटा ना। तो आर पॉइंट कितना आ जाएगा ना, three comma three comma minus four आ जाएगा। और आपको पूछा क्या है, पी आर डिस्टेंस निकालना है, तो साफ साफ दिख रहा है ये दोनों सेम सेम है, तो ये कितना आ जाएगा, एट डिस्टेंस आ जाएगा। तो ये एट आपका फाइनल आंसर्स आ जाएगा बेटा, नोट डाउन कर सकते हो आप आराम से। चलिए जी अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। अगले वाले क्वेश्चंस में क्या दिया है, consider the cube in the first octant with sides OP, OQ, OR of length 1 along the x-axis, y-axis and z-axis respectively, where O is the origin. पहले यहां तक मैं डायग्राम बना लेता हूं, ठीक है। तो क्यूब का डायग्राम बना लो यार, आ, ये क्यूब का डायग्राम बना देते हैं, ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस, ठीक है। ये ओरिजिन ओ है, ये पी पॉइंट है, पी पॉइंट वन डिस्टेंस पे, तो ये one comma zero comma zero x axis पे, ये क्यू पॉइंट है zero comma one comma one, sorry zero comma one comma zero, और ये आर पॉइंट है जीरो कोमा जीरो कोमा वन। ये ओ पॉइंट बोल दिया, यहां तक ये डायग्राम में बोला हुआ था। आगे चलते हैं, let S be the centre of the cube. Centre of the cube क्या होता है ना बेटा, ये पॉइंट ओ है और ये इसके सामने का डायगोनल कुछ दिया हुआ है, इनका जो ये मिड पॉइंट आएगा ना, ये मिड पॉइंट एस है, और ये एस क्या बोला हुआ है, one by two, one by two, one by two, है ना। Be the centre of the cube and T be the vertex of the cube opposite to the origin O. T uh, क्या बोला, T be the vertex of the cube, ठीक है, क्यूब का ही वर्टेक्स है, of the of the cube opposite to the origin, अच्छा ओरिजिन के अपोजिट वाला, such that S is lies on the diagonal O T. अच्छा ये टी पॉइंट है, ये टी पॉइंट है, मिड पॉइंट अगर ये दिया है, ये ओरिजिन तो जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो होता है, तो टी कितना आ जाएगा अपने आप, वन कॉमा वन कॉमा वन आ जाएगा, है ना, क्योंकि मिड पॉइंट फिर यही बन के आएगा।
टी ये आ गया, ओ टी डायगोनल ये बोला हुआ है, तो P vector Q vector R vector ये दिया हुआ है, फिर इसकी वैल्यू निकालनी है। यार बहुत ईजी हो जाएगा। पी वेक्टर आपका क्या आएगा ना, पी वेक्टर आएगा आई कैप, क्यू वेक्टर आएगा ना जे कैप, और आर वेक्टर आएगा R cap, sorry K cap, R vector क्या आएगा ना के कैप। आगे क्या दिया हुआ आपको ना, एस वेक्टर निकाल लेते हैं अपन। एस वेक्टर क्या आएगा ना, I vector by two, J vector by two, K vector by two. कहने का मतलब ये, ये, ये लिखने को तो O P vector, O Q vector, O R vector, लेकिन मैं ओ ना लिख के सीधा पी क्यू आर लिख दिया, एस वेक्टर लिख दिया। अब मेरे को निकालना है पी वेक्टर। अच्छा गड़बड़ कर रहा हूं मैं, सही नहीं किया क्योंकि इसने P Q R notation use किया है, तो मेरे को ये लिखना पड़ेगा। O P vector I cap आएगा, O Q vector J cap आएगा, ओ आर वेक्टर के कैप आएगा, ठीक है। ओ एस वेक्टर कितना आएगा ना, I K by two, J K by two, K K by two, ये है। अब अगर मेरे को पी वेक्टर निकालना है ना, तो पी वेक्टर किसके बराबर है, एस पी वेक्टर के। एस पी वेक्टर को लिख सकते हैं ओ पी वेक्टर माइनस का ओ एस वेक्टर लिख सकते हैं। ओ पी वेक्टर मतलब ये, तो आई कैप माइनस में ये बनेगा, तो इसका मतलब पी वेक्टर कितना आ गया आपके पास, पी वेक्टर आ गया आई के बाई टू माइनस का जे के बाई टू माइनस का के के बाई टू। ऐसे ही मैं सिमिलरली डायरेक्टली लिख रहा हूँ बेटा, क्यू वेक्टर लिख रहा हूँ मैं। क्यू वेक्टर क्या होगा, ओ क्यू वेक्टर माइनस का ओ एस वेक्टर। तो ओ क्यू तो कितना है, जे के एफ माइनस में ये आ जाएगा, तो ये क्या बचेगा, जे के एफ माइनस में, तो माइनस का आई के बाई टू प्लस का जे के बाई टू माइनस का के के बाई टू, ठीक है। ऐसे ही आप आर वेक्टर लिख दो, आर वेक्टर में क्या होगा ना, के के वाला पॉजिटिव आ जाएगा, तो माइनस का आई के बाई टू माइनस का जे के बाई टू प्लस का के के बाई टू। ये P vector, Q vector, R vector मैंने लिख दिया। ये पी वेक्टर है, ये क्यू वेक्टर है और ये आर वेक्टर है। ओके, कलर चेंज कर लेते हैं। आगे क्या चीज दिया हुआ है ना, आ, ये आर वेक्टर निकाल लिया। अच्छा टी वेक्टर और निकाल लो। टी वेक्टर कितना आ जाएगा ना, टी वेक्टर आ जाएगा O T vector minus O S vector. O T कितना है, वन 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 है, ओ एस ये है, तो कितना बचेगा, I K by two J K by two plus K K by two, ये प्लस का बच जाएगा। फिर मेरे को इसकी वैल्यू निकालनी है यार, है ना। इसकी वैल्यू के लिए सुनो बेटा, ये जो चीज़ है ना, आ, एक तो पढ़ते हैं अपन आ, वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट, एक पढ़ते हैं स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, और ये क्या है ना, दो दो का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जब इस टाइप से आ जाए ना क्वेश्चंस, तो मैं बता रहा हूं कैसे सिंप्लीफाई करने हैं। आपको दे दिए पी क्रॉस क्यू और फिर क्रॉस दे दिया आर क्रॉस टी, R cross T. इस टाइप से जब भी क्वेश्चन आए ना, किसी एक को मान लिया करो आप, सपोज करो इसको मान लिया आपने you vector, तो अब आपके पास बन गया ये U vector cross R vector cross T vector, तो ये अब ये बन गया वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट। तो you vector dot करेंगे अपोजिट दूर वाले से into R vector minus U vector dot R vector और टी वेक्टर। यू वेक्टर जो माना था वो पुट कर दो, तो क्या आ जाएगा ना, P cross Q dot T vector और पूरे के बाहर मल्टीपल आर वेक्टर। ये एक तरह से स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, कांस्टेंट वैल्यू इंटू कुछ वेक्टर लिखा हुआ, माइनस का P cross Q dot R vector और ये टी वेक्टर। ये एक तरह से क्या होगा ना, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, तो बॉक्स की फॉर्म में लिख सकते हैं P vector Q vector T vector R vector minus का ये box P vector Q vector R vector और ये टी वेक्टर। तो यार अब ना इसकी वैल्यू निकाल लो, पहले तो box P vector Q vector T vector, तो कितना आ जाएगा ना, आपको बॉक्स की वैल्यू निकालना आती है। पी वेक्टर का क्या है, पी वेक्टर है one by two minus one by two minus one by two, तो one by two minus one by two minus one by two. Q vector कितना होगा ना, minus one by two one by two minus one by two. और टी वेक्टर कितना था ना, टी वेक्टर सारे प्लस वाले थे, तो one by two one by two one by two. Simplify कर लो यार, वन बाई टू इंटू में ये one by four plus one by four, तो वन बाई टू आ जाएगा, minus minus plus one by two आ जाएगा, ये हट गया, माइनस का वन बाई फोर और प्लस का वन बाई फोर, ये हटेगा ना, तो माइनस का वन बाई फोर प्लस का वन बाई फोर तो जीरो आ गया, माइनस का वन बाई टू ये हटा, ये माइनस का वन बाई फोर और माइनस का वन बाई फोर तो माइनस का वन बाई टू आ जाएगा। तो, तो क्या बना, one by four plus one by four one by two बन गया, ठीक है। और अगर मैं इसका वैल्यू निकालूं पी क्यू आर का, तो कितना आ जाएगा ना, ये one by two minus one by two minus one by two minus one by two one by two minus one by two. R कितना था ना, आर था स्टार्टिंग वाला पोस्ट, लास्ट वाला positive, minus one by two minus one by two plus one by two, ठीक है। तो वन बाई टू इंटू में ये कितना आ जाएगा ना, ये one by four minus one by four तो zero plus one by two into में ये माइनस का one by four minus one by four तो माइनस का वन बाई टू, और ये माइनस का वन बाई टू इंटू में One by four plus one by four तो वन बाई टू, तो ये तो कितना आ जाएगा ना, माइनस का वन बाई टू आ गया। ऐड करोगे तो ये तो वैल्यू दिया वन बाई टू, तो ये one by two into R vector, ये minus minus plus one by two into T vector, one by two common ले लो, R vector plus T vector, R vector plus T vector कितना आएगा, ये आर है ये टी है, तो ये कैंसिल आउट, जे के के बाई के के कितना, के के बचेगा, तो वन बाई टू के के। और आपको इसकी क्या निकालनी थी, मोड निकालना था, मोड कितना आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा, तो पॉइंट फाइव आपका फाइनल आंसर है बेटा, पॉइंट फाइव आपका फाइनल आंसर है। सिंपल बस कैलकुलेशन था और इसमें कोई दिक्कत नहीं थी। हाँ जी, अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चंस पे क्या है, let x is equal to tan C zero tan C one का whole square plus two into tan C two. पहले तो ये जो भी लिखा हुआ है ना, इसका अपन अगर जनरल टर्म लिखें, है ना, मतलब इसको लिखें ऐसे समेशन फॉर्म में लिख दूं अगर मैं, तो ये x is equal to कितना आ जाएगा ना, समेशन r का वैल्यू वन से स्टार्ट करके टेन तक ही ले जा सकते हैं, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, into one into two into three into ten, तो ये जा जाएगा are into में यहाँ पे आ जाएगा टेन सी आर का होल स्क्वायर, ये चीज लिखा हुआ है। अब थोड़ा सा इसको अगर सिंप्लीफाई करें अगर अपन, x is equal to summation r is equal to one से लेके टेन तक, इसको लिख सकता है r into tan C r into में टेन सी आर। मैं फॉर्मूला बनाने की ट्राई कर रहा हूँ, ये जो फॉर्मूला है ना बेटा, ये अपन यूज करते हैं। क्या फॉर्मूला होता है, r into N C R, तो क्या यूज करते हैं अपन, इस एन को नीचे लेके आते हैं क्योंकि वेरिएबल हटाना है, वेरिएबल क्या है ना, आर है, आप जितना ज़्यादा वेरिएबल हटाओगे उतना ईजी बनेगा, और एक ही कम कर दो, n minus one C r minus one, तो ये क्या बन के आएगा, ये x is equal to आ जाएगा, समेशन आपका बचेगा r equal to one से लेके टेन तक, और यहाँ पे नीचे आ जाएगा टेन इंटू में, यहाँ पे कम करेंगे तो nine C r minus one into में टेन सी आर। अब एक जो मैं कंसेप्ट बताने वाला हूँ बड़ा ध्यान से सुनना। अगर कोई दो बाइनोमियल कोफिशिएंट ऐसे मल्टीपल में हो, अगर कोई दो बाइनोमियल कोफिशिएंट ऐसे मल्टीपल में हो, तो लोअर सबस्क्रिप्ट का सम कांस्टेंट बनाने की ट्राई किया करो। लोअर सबस्क्रिप्ट का सम अभी देखोगे तो two r minus one constant नहीं क्योंकि आर वेरिएबल है, लेकिन इसको थोड़ा सा अगर मैं सिंप्लीफाई करूं, थोड़ा सा सिंप्लीफाई इस टाइप से करेंगे कि x is equal to summation r का वैल्यू वन से लेके टेन तक, ये टेन आया, और यहाँ पे कितना आ जाएगा ना, ये नाइन लिखा है ना, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ ना, नाइन सी एन मतलब nine minus r plus one ऐसे लिख सकते हैं ना, तो कितना आ जाएगा ना, टेन माइनस आर आ गया इंटू में टेन सी आर। अब दोनों को ऐड करोगे तो कितना आया, Tan minus r plus r is equal to tan आ गया। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ ना, जब ऐसे कांस्टेंट टर्म आ जाए ना तो अपर सबस्क्रिप्ट को ऐड करके उसमें से ये कोफिशिएंट ले लिया करो, ठीक है, उसमें से ये कोफिशिएंट ले लिया करो। तो x is equal to directly लिख सकता हूँ मैं टेन इंटू में अपर सबस्क्रिप्ट का सम नाइनटीन सी टेन या फिर नाइनटीन सी नाइन, एक ही बात है, टेन इंटू नाइन, ये x का वैल्यू आ गया। अपन को निकालना क्या है, x upon one four three zero, तो टेन कैंसिल आउट करेंगे तो नाइनटीन सी नाइन अपॉन में one four three, nineteen C nine मतलब nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, कितना हो जाएगा तीन, तीन छः दो आठ और ये इलेवन, डिवाइडेड बाई में nine factorial, nine into eight into seven into six into five into four three two one into one forty three, यही होगा। इससे अगर कैंसिल आउट करें तो ये वन और ये क्या बच गया थ्री, तो थर्टी थ्री, तो ये थर्टीन भी कैंसिल आउट, और nine into two eighteen cancel out, और और क्या कैंसिल आउट एट, और ये टू एक तो सेवन के साथ लिया, एक एट के साथ लिया, तो सिक्सटीन भी कैंसिल आउट, फोर्टीन भी कैंसिल आउट, फाइव और थ्री फिफ्टीन, तो ये फिफ्टीन कैंसिल आउट, सिक्स से अपन क्या कैंसिल आउट कर देंगे ना, ये टू आ जाएगा। तो अब आपके पास क्या बचेगा ना, आपके पास बचा नाइनटीन इंटू में थर्टी फोर, है ना। अब इनका मल्टीप्लाई कर लो यार, तो कितना आ जाएगा ना, आ, तीन चार तीन सात और नौ तीन सत्ताईस, दो तीन दो पाँच, तो छः चौदह एक, सिक्स फोर सिक्स आपका फाइनल आंसर आ जाएगा बेटा। तो सिक्स फोर सिक्स फाइनल आंसर आ गया, नोट डाउन कर सकते हो। हाँ जी, नेक्स्ट वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। नेक्स्ट वाला <clears throat> सॉरी जो नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है अपना वो मैट्रिक्स मैथ्स का है। आ, चार अलग अलग पार्ट्स दे रखे हैं और ये आपको इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, है ना। पूरा अपना बोर्ड कवर हो गया इससे। क्या क्या चीज़ दिया हुआ ना, इवन कोई एक आ, सेट है, एक्स वन नहीं होना चाहिए और x upon x minus one greater than zero, इस वाली कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है। ई टू है वो ये है, ई टू का मतलब आ, इसका डोमेन है ना, तो डोमेन इसका क्या होगा, लॉग ई बेस पे x upon x minus one का वैल्यू माइनस वन और प्लस वन के बीच में रहेगा। Hence here the inverse trigonometric function sine inverse assume the values, अच्छा मतलब इसके प्रिंसिपल वैल्यूज में ले रहा है वो, ठीक है, दे रखा है। एफ एक फंक्शन है जो E1 से लेके आर तक में डिफाइन है, क्योंकि लॉग है, लॉग का रेंज आर रहता है, E1 में डिफाइन है मतलब ये आपका क्या होना चाहिए, पॉजिटिव, और यहाँ पे E1 भी यहाँ पे क्या दिया हुआ है, पॉजिटिव दिया हुआ है। अलग अलग पार्ट दे रखे हैं आपको, एफ एक्स का रेंज निकालना है और एफ एक्स का डोमेन निकालना है, ठीक है। पहले मैं P और R पे बात कर लेता हूं। P पे अगर मैं बात करना स्टार्ट करूं तो P पे मेरे को इस fx फंक्शन का रेंज निकालना है। जब भी बेटा अपन किसी भी फंक्शन का रेंज निकालते हैं तो क्या काम करते हैं अपन, simple y is equal to उस फंक्शन को लिख देते हैं अपन, y is equal to log e base पे x by x minus one, है ना। और फिर अपना अभी मतलब देखो सिंपल समझो आप रेंज कैसे निकालते हैं। ये y is equal to in terms of x लिखा हुआ है, इसका उल्टा करते हैं, x is equal to in terms of y लिख के अपन सिंप्लीफाई करेंगे। तो यहां से मैं e की power y is equal to x upon x minus one, cross multiply करो e की पावर y इंटू एक्स, ये आ गया। यहां से x कॉमन लिया तो e की पावर y माइनस का वन इज इक्वल टू e की पावर y, तो x इज इक्वल टू क्या आ जाएगा e की पावर y अपॉन में e की पावर y माइनस वन, ये बन के आ गया। क्वेश्चंस में बोला हुआ है कि जो आ, ये जो आ, आपका f फंक्शन है वो E1 में डिफाइंड है। E1 क्या आपका कि x बिलोंग्स टू r होना चाहिए और x कभी वन भी नहीं होना चाहिए। अगर अगर मैंने वन पुट किया तो e की power y is equal to e की power y minus one, zero is equal to minus one possible नहीं है, तो वन तो कभी नहीं होगा। अब क्या बोला ना इसने, ये रियल वाली कंडीशन सेटिस्फाई कराते हैं। ये रियल वाली कंडीशंस सेटिस्फाई का मतलब है फोर, आप सुनना पड़ेगा, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज लिख रहा हूं मैं, for x belongs to R, x को आर होने के लिए, सारी रियल वैल्यू होने के लिए नीचे जीरो नहीं बनना चाहिए, नीचे वाला टर्म आपका कभी जीरो नहीं बनना चाहिए, है ना। तो नीचे वाला टर्म जीरो क्या होगा ना, e की power y equal to one पे आपका जीरो हो जाएगा, तो यहां से y का वैल्यू क्या आ जाएगा ना, जीरो आ जाएगा। तो ये नहीं होना चाहिए, तो इसका मतलब y जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो को छोड़ के बाकी सारी वैल्यू एक्सेप्टेबल है। तो इसका मतलब जो एफ एक्स है वो बिलोंग करेगा all real value except zero, और इसको कैसे लिख सकते हैं अपन, माइनस इन्फिनिटी से जीरो यूनियन जीरो से इन्फिनिटी, माइनस इन्फिनिटी से जीरो, ये फोर्थ, तो f का जो रेंज आएगा वो फोर्थ वाले पार्ट को सेटिस्फाई करेगा बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाले पे देखो, द रेंज ऑफ जी, आ, इस पे बाद में आता हूँ मैं, डोमेन निकालता हूँ एफ एक्स का। तो यार डोमेन निकालना तो ईजी है। डोमेन के लिए क्या होना चाहिए ना कि लॉग के लिए अपन क्या क्या कंडीशन लगाते हैं। लॉग के लिए लॉग ई बेस पे एफ एक्स क्या दिया हुआ ना, लॉग ई बेस पे x upon x minus one, ये चीज़ दिया हुआ है। अपन लॉग के डोमेन के लिए क्या बोलते हैं, आर्गुमेंट पॉजिटिव होना चाहिए, x by x minus one क्या होना चाहिए पॉजिटिव। और इसको डायरेक्टली लिखना सीखते हैं अपन, x belongs to minus infinity से जीरो यूनियन वन से लेके इन्फिनिटी। और दूसरा चीज़ क्या होता है ना कि ये बेस कभी वन नहीं होना चाहिए, ई है कभी वन नहीं होगा, पॉजिटिव होना चाहिए वो भी है, सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। अब है ना आपको, आपने ये चीज़ निकाल लिया होगा लेकिन ये ऑप्शन में नहीं, नहीं मिला होगा, तो इसका मतलब इसका कोई सबसेट चेक करना है आपको, सबसेट कोई ऑप्शन में है क्या, इसके अंदर वो आना चाहिए, ठीक है ना, इससे ज्यादा वैल्यू नहीं चलेगा। तो ये अगर मैं ये देखूं माइनस इन्फिनिटी से ये वाला वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, ये वन अपॉन वन माइनस का ई, ई क्या होता है ना वन से बड़ा होता है, ये नेगेटिव वैल्यू है, है ना। और ये क्या है ना ई, ई क्या होता है आपके पास टू पॉइंट सिक्स अपॉन में ई माइनस वन, तो वन पॉइंट सिक्स, तो ये वैल्यू क्या होगा वन पॉइंट वन से बड़ा होगा, ये वाला वैल्यू वन से बड़ा होगा, तो इसका मतलब इसके अंदर आ रहा है ये सारा का सारा, इसके अंदर कौन सा सेटिस्फाई करेगा, x belongs to minus infinity से ई अपॉन ई माइनस क्या था one upon one minus e, one upon one minus e union e से लेके ई माइनस वन से इन्फिनिटी, ये इसका सबसेट है, मतलब फर्स्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा, तो इसका फर्स्ट वाला आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं था। जी का रेंज निकालना है, जी का रेंज निकालना है, इसका रेंज निकालना है, है ना। तो इसका रेंज निकालना है तो आपके पास एफ एक्स फंक्शन क्या दिया हुआ ना, sine inverse log e base पे x by x minus one. और अभी मैं सारा का सारा कमेंट में इसी पे कर रहा था, जो साइन इनवर्स के अंदर लिखा है ना, इसी पे अपन सारा का सारा काम कर रहे थे अभी तक। अब इसी को भी वापस इस, इससे पहले इसने साइन इनवर्स लगा दिया, तो ये कंपोजिट फंक्शन हो गया। कंपोजिट फंक्शन का आप रेंज कैसे निकालोगे? कंपोजिट फंक्शन का रेंज निकालते हैं अंदर वाले फंक्शन का रेंज निकाल के, अंदर वाले फंक्शन का रेंज निकाल के उसको बाहर वाले फंक्शन के एज ए डोमेन के फॉर्म में काम में लेते हैं, है ना। तो इसको मैं एक चीज तो ये लिख सकता हूं कि लॉग ई बेस पे x upon x minus one है, वो ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस वन होगा और लेस देन और इक्वल टू वन होगा।
है ना। दूसरा चीज, दूसरा चीज मैं अभी अभी लास्ट वाले क्वेश्चंस में मैंने ये सोल्व किया है ना कि आ, इसका जो वैल्यू है वो एक्सेप्ट क्या करता है, ऑल रियल वैल्यू एक्सेप्ट जीरो होता है, है ना। तो मेरे को ये दोनों कंडीशंस का इंटरसेक्शन लेना है, मेरे को इन दोनों कंडीशंस का इंटरसेक्शन लेना है। तो इसका मतलब लॉग ई बेस पे x by x minus one है वो क्या बिलोंग करेगा, माइनस वन से लेके वन तक एक्सेप्ट जीरो। अब मेरे को उससे पहले साइन इनवर्स लगाना है, तो आप या तो ग्राफ में पुट कर दो या डायरेक्टली लिख सकते हो sine inverse log e base पे x upon x minus one, ये क्या बिलोंग करेगा, माइनस पाई बाई टू से plus pi by two except zero. Minus pi by two से पाई बाई टू तक लेके जाएंगे और जीरो उसमें से नहीं लेंगे। तो देख लो कौन सी वाली वैल्यू एक्सेप्ट है। आ, ये माइनस वन बाई टू ये आएगा क्या, आ, इसको मैंने ऐसे लिख सकता हूँ ना, माइनस पाई बाई टू से जीरो यूनियन सॉरी यूनियन जीरो से पाई बाई टू, कौन सा एक्सेप्टेबल है, जीरो से वन वाला है क्या, जीरो पे ओपन, पाई बाई टू कितना आएगा ना, पाई बाई टू कितना आ जाएगा आपका वन पॉइंट फाइव फोर, और ये बोल रहे हैं जीरो से वन, यस एक्सेप्टेबल है दूसरा वाला, तो ये दूसरा इसका एक्सेप्टेबल है, ठीक है। डोमेन निकालते हैं अब इसका अपन, डोमेन निकालते हैं। डोमेन के लिए तो सिंपल सा क्या काम करते हैं अपन ना, कि जो अंदर फंक्शन लिखा हुआ है, जो अंदर फंक्शन लिखा हुआ है वो क्या होगा ना, माइनस वन और प्लस वन के बीच में रहेगा, है ना, क्योंकि साइन इनवर्स के अंदर लिखा है, डोमेन निकालना सिंपल से सबको मालूम है। यहाँ से ई हटा दो, अब ई जो बेस है वो आपका क्या है ना, वन से बड़ा है, तो इनइक्वलिटी का साइन सेम रहेगा, है ना। ये छोटे छोटे पॉइंट है, ध्यान में रखना बेटा। ग्रेटर देन और इक्वल टू ये ई की पावर माइनस वन मतलब वन अपॉन ई, और लेस देन और इक्वल टू कितना आ जाएगा, ई आ जाएगा। अब थोड़ा सा मैं इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, थोड़ा सा मैं इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। यहाँ पे साइड में ये जो क्वांटिटी लिखा है ना x upon x minus one, इसको क्या लिख सकते हैं अपन ना, एक्स माइनस वन किया प्लस वन किया अपॉन एक्स माइनस वन, तो ये कितना आ जाएगा ना, ये one plus one by x minus one, तो ये one upon e x by x minus one, sorry <laughs> ये तो वापस लिख दिया वही, one plus one by x minus one is less than और equal to e, one one minus करो तो one upon e minus one और ये one upon x minus one less than और इक्वल टू ई माइनस वन। फिर इसका रेसिप्रोकल करेंगे, लेकिन रेसिप्रोकल करते टाइम बड़ा एक चीज मैं आपको इसलिए ये वाला क्वेश्चन करवा रहा हूँ, ध्यान रखना।
ये वन अपॉन ई जो वैल्यू है वन से कम होगा, माइनस वन कर रहे हैं तो ये वाला ये ये वाला वैल्यू क्या होगा, नेगेटिव होगा। ई माइनस वन ये वाला वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा। इसका मतलब इनके बीच में कभी ना कभी जीरो आएगा, इनके बीच में कभी ना कभी जीरो आएगा। जीरो का रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या होगा, इन्फिनिटी, जो कि आपका एक्सेप्टेबल नहीं है। तो इसका मतलब डायरेक्टली आप ऐसे इसको रेसिप्रोकल फॉर्म में नहीं लिख सकते। तो जब इस टाइप की कंडीशंस आती है ना, इस टाइप की जब दिक्कत आती है तो कैसे क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं ना कि फिर जीरो पे इसको ब्रेक कर दो, है ना। यहाँ पे दो केस बना दो, एक तो लिख देंगे one upon e minus one greater than और equal to one upon x minus one less than zero and या और and one one upon x minus one greater than zero और क्या आ जाएगा ना ई माइनस वन, ठीक है, यहाँ पे तो इक्वल टू लग जाएगा, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कर दो यार, अब इसको रेस, थोड़ा रेसिप्रोकल कर दो तो ये तो बन जाएगा minus infinity greater than x minus one less than और इक्वल टू, ये कितना बनेगा e upon e minus one reciprocal करने पे, है ना, e upon one minus e होगा ना, e upon one minus e, ठीक है। अब यहाँ पे वन वन ऐड कर दो तो माइनस इन्फिनिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक्स इसमें e upon one minus e plus one add करेंगे, है ना, तो ये माइनस इन्फिनिटी यहाँ पे इक्वल टू भी है, is greater than x is less than और इक्वल टू, इसमें ऐड किया e plus one minus c तो वन बचेगा, one upon one minus e, तो यहाँ पे तो x belongs to आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी से लेके one upon one minus e का क्लोज। इसको सिंप्लीफाई कर लो, इसमें कितना आ जाएगा ना, इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो ये one upon one minus e greater than और equal to x minus one और ये इन्फिनिटी, वन वन ऐड करो, one upon one minus e plus one और इन्फिनिटी ये ऐड करेंगे तो one plus one minus e, तो तो कुछ गड़बड़ नहीं है क्या यहाँ पे, one upon e minus one, one upon e minus one था ये, तभी तो बोल रहा हूँ ना यहाँ गड़बड़ हुआ, one upon e minus one, तो ये one upon e minus one plus one करेंगे एक्स इन्फिनिटी, तो अब ये क्या आ जाएगा ना e upon e minus one और इन्फिनिटी, तो x belongs करेगा e upon e minus one से इन्फिनिटी, दोनों को लिख दो एक साथ बस, तो कौन सा सेट आ रहा है, फर्स्ट वाला कर रहा है, ठीक है। तो चारों अलग अलग करके अपन ने सिंप्लीफाई कर दिया जी। चलिए नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। यस, नेक्स्ट वाले में क्या है, in high school a committee has to be formed from a group of 6 boys M1, M2, M3, M4, M5, M6 and 5 girls G1, G2, G3 and G4, G5. Let alpha 1 be the total number of ways in which the committee can be formed such that the committee has 5 members. Okay, 5 members का एक कमेटी बनाना है having exactly 3 boys and 2 girls. यार ये तो बहुत सिंपल हो गया। अल्फा 1 तो क्या आ गया ना, फिर अल्फा 1 तो आ गया एग्जैक्टली 3 बॉयज, तो टोटल कितने हैं, 6 बॉयज है, है ना। तो 6 में से 3 सेलेक्ट करने हैं इंटू 2 गर्ल्स ये, तो 5 में से 2 सेलेक्ट करनी है। तो 6 सी 3 कितना आ जाएगा ना, 6 इंटू फाइव इंटू फोर और नीचे 3 इंटू टू और ये आ जाएगा 5 इंटू फोर बाई टू। तो ये तो 6 कैंसिल आउट, ये 2, 20 और 10 200, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट अल्फा 2 पे चलते हैं। Let alpha 2 be the total number of ways in which total number in which the committee can be formed such that committee has at least 2 member. क्या बोला हुआ है, let alpha 2 be the total number of ways in which the committee can be formed such that the committee has at least 2 member. Okay, कम से कम 2 मेंबर तो होनी चाहिए and having an equal number of boys and girls. अच्छा, तो एटलीस्ट 2 बोला है तो 1 1 सेलेक्ट कर दो, 2 2 कर दो, 3 3 4 4 5 5। तो 6 में और 5 में से करने हैं। तो अल्फा 2 क्या आ जाएगा ना, अल्फा 2 6 में से एक सेलेक्ट किया बॉयज में से, 5 गर्ल्स में से एक सेलेक्ट किया, है ना। ईच वन एटलीस्ट 2 लिखा हुआ है क्या, forms the committee has at least 2 members. अच्छा, और फिर six C two five C two six C three five C three six C four five C four six C five five C five. ये तो आ जाएगा 6 इंटू फाइव, ये कितना आ जाएगा ना, six into five five into four by two into two, और ये आ जाएगा six into five into four five into four into three, या five into four five C two लिख दो इसको, ये तो आ जाएगा three into two into one और ये आ जाएगा 2।
ठीक है, प्लस सिक्स सी फोर को लिख देंगे अपन सिक्स सी टू, तो सिक्स फाइव टू, और ये फाइव सी वन को आ जाएगा फाइव, और ये आ जाएगा सिक्स सी वन, तो सिक्स और फाइव सी फाइव आ जाएगा वन। तो ये तो आ गया थर्टी, ये कैंसिल आउट, और पंद्रह पाँच सी की तीस और फाइव वन फिफ्टी, और ये चार और ये दो, तो ये दस और बीस, ये दो सौ, और ये थ्री, तो पंद्रह और पिचहत्तर और छः, तो पाँच छः ग्यारह, ग्यारह का एक वन, तो सात एक आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह और तीन सोलह, एक तो दो एक तीन एक चार, फोर सिक्स वन आ रहा है क्या? फोर सिक्स वन मतलब सिक्स्थ वाला, ठीक है। Next alpha three the total number of ways in which the committee can be formed such that the committee has five members, at least two of them being girls. तो फाइव मेंबर्स का बनाना है, पहले टू गर्ल्स सेलेक्ट कर लो, तो फाइव में से टू गर्ल्स गर्ल्स सेलेक्ट की, टोटल आने चाहिए फाइव मेंबर्स, तो सिक्स में से थ्री बॉयज सेलेक्ट कर लिए। फिर मैंने पाँच में से एटलीस्ट बोला था ना थ्री टू गर्ल्स, फिर मैंने थ्री गर्ल्स सेलेक्ट कर ली और टू बॉयज सेलेक्ट कर लिए। फिर मैंने फोर गर्ल्स सेलेक्ट कर ली, वन बॉयज सेलेक्ट कर लिया। फिर मैंने फाइव की फाइव गर्ल्स सेलेक्ट कर ली, जीरो बॉयज सेलेक्ट कर लिया। तो ये तो फाइव से टू कितना आ जाएगा ना, टेन आ जाएगा। टेन इंटू में six C three, six into five into four, three into two. Five C three क्या होता है, फाइव सी टू होता है, तो ये टेन, सिक्स सी टू कितना आ जाएगा ना, सिक्स इंटू फाइव बाई का टू, और फाइव सी फोर क्या आ जाएगा ना, फाइव, सिक्स सी वन क्या आ जाएगा ना, सिक्स, और फाइव सी फाइव आ जाएगा वन, और ये भी वन, तो प्लस वन और कर देंगे, तो ये कितना आ गया, ये सिक्स कैंसिल आउट, बीस दो सौ, और ये थ्री, ये वन फिफ्टी, और ये थर्टी, और ये थर्टी वन, तो ये तो कितना आ जाएगा ना, थ्री फिफ्टी, थ्री एट्टी वन, तो फिफ्थ वाला, फिफ्थ वाला आ गया। मतलब alpha one, alpha two, alpha three अपने तीन आपने चेक कर लिए, काफ़ी इजी था जी। नेक्स्ट वाला क्या है ना आपका अल्फा फोर ही थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, बाकी तो काफ़ी इजी था एकदम। Let alpha four be the total number of ways in which the committee can be formed such that the committee has four members, at least two girls, है ना। आपके पास क्या होना चाहिए, four members, at least two girls, ये लिखा हुआ है।
Okay, such that both, uh, M1 and G1 are not in the committee together. अच्छा, M1 G1 एक साथ नहीं आने चाहिए, कुछ ल-, मतलब ये दोनों बोल रहे हैं कि हम दोनों एक साथ नहीं आएंगे। M1 boys G1 girl बोल रहे हैं कि हम दोनों एक साथ नहीं आएंगे, ये नहीं आएंगे। तो यार कोई दिक्कत नहीं है, नहीं बिठाएंगे एक साथ। लेकिन क्वेश्चन सोल्व कैसे करेंगे? क्वेश्चन सोल्व ऐसे करेंगे, पहले तो आप केस बना लो, 4 मेंबर्स का बनाना, एटलीस्ट 2 गर्ल्स है, तो मैं क्या ले सकता हूं ना, 2 गर्ल्स 2 बॉयज, ठीक है। फिर 3 गर्ल्स 1 बॉयज, फिर 4 गर्ल्स 0 बॉयज, ठीक है। बॉयज लिए ही नहीं मैंने, 4 गर्ल्स गर्ल्स सेलेक्ट कर दी, ठीक है। अब यार इसमें देखो 2 गर्ल्स 2 बॉयज में पहले मैंने कोई कंडीशन नहीं लगाया, सारे के सारे पॉसिबल केस लिख दिए। तो कितना आ जाएगा, गर्ल्स के लिए तो फाइव सी टू, बॉयज के लिए सिक्स सी टू। अब माइनस टोटल माइनस, अ, जो एक साथ ले लेते हैं अपन वो, आज सुनना मेरे ध्यान से यार, आप कुछ बच्चों को कंफ्यूजन नहीं होते। पहले मैंने टोटल निकाला, total minus M one and G one are together, तो इसका मतलब क्या आया, total minus M one and G one are together लिखे तो अपने पास ऐसे केस मिलेंगे जिसमें M one and G one एक साथ नहीं आएंगे। तो अगर एक साथ आ गए एम वन जी वन, तो एम वन एक बॉयज है तो उसको एक को सिलेक्ट करने के लिए वन सी वन, जी वन एक गर्ल है तो उसको सिलेक्ट करने के लिए वन सी वन, है ना, एक एक सिलेक्ट करने के लिए। अब अपन को दो दो सिलेक्ट करने थे, एक एक तो हो गया, एक एक और बच गया। तो अब अपने पास एक गर्ल सेलेक्ट कर ली, 4 गर्ल्स और बची, 4 में से फिर एक गर्ल्स को सेलेक्ट करना है। ये चीज समझ में आ रहा है कि ये कंफ्यूजन कर रहा होगा। देखो मैंने एक गर्ल एक बॉय सेलेक्ट कर लिया, वो मेरे को सेलेक्ट क्या करना है, 2 गर्ल 2 बॉय, तो अपने पास एक गर्ल एक बॉय और बच गया, है ना। तो चार और एक तो हो गया, यहाँ पे 4 में से सेलेक्ट करना फोर सी वन, और यहाँ पे कितना आ जाएगा ना फाइव सी वन, ये आ गया आपके पास। इसमें देखेंगे 3 गर्ल्स 1 बॉय, तो ये फाइव सी थ्री और six C one minus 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 में ये बोल दिया मैंने कि वन गर्ल, आ, ये जो एम वन सेलेक्ट किया वन सी वन से, गर्ल सेलेक्ट किया वन सी वन से। अब मेरे को 2 गर्ल्स और सेलेक्ट करने हैं, एक बॉय सेलेक्ट करना था वो तो हो गया, अरे एक बॉय सेलेक्ट करना था वो तो हो गया, गर्ल्स एक सेलेक्ट किया लेकिन करने कितनी है 3, 2 गर्ल्स और बच गई, एक गर्ल्स आ गई तो कितनी गर्ल्स 4 बची, तो 4 में से 2 सेलेक्ट और करना है। ये 4 गर्ल्स, ये तो बहुत ईजी है, ये तो, अ, फाइव सी फोर, क्योंकि इसमें तो बॉयज है ही नहीं तो फिर एक साथ आएंगे नहीं, तो वो तो कुछ चेक ही नहीं करना। एक मिनट एक मिनट, यस आ गया। हाँ देखो तो यार इसको सेलेक्ट कर दो, फाइव सी टू कितना आ जाएगा टेन, सिक्स सी टू कितना आएगा सिक्स इंटू फाइव बाई का टू माइनस का फोर इंटू फाइव, ये फाइव सी थ्री कितना five C two ten into six minus का फोर सी टू कितना आ जाएगा फोर इंटू थ्री बाई का टू, और ये five C four five C two कितना आ जाएगा टेन आ जाएगा। सबके इसको ऐड कर दो तो ये कितना आ जाएगा ना, ये थ्री, तो फिफ्टीन वन फिफ्टी माइनस का ट्वेंटी तो वन थर्टी आया, प्लस में ये टू सिक्स तो ये सिक्सटी माइनस का सिक्स किया फिफ्टी फोर और यहाँ पे टेन, तो ये तो कितना one eighty four one ninety four one ninety, अरे क्या हो रहा है, अरे ये गलत करके दिया ना यार, फाइव सी फोर कितना होता है टेन थोड़ी होता है, फाइव सी वन मतलब फाइव आएगा ना, तो लास्ट में फाइव ऐड करेंगे, पाँच चार नौ पाँच तीन आठ एक one eighty nine, yes one eighty nine second. तो ये सही है आपका, है ना, इसको नोट डाउन कर सकते हैं बेटा। चलिए जी अगले वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं। अगले वाले क्वेश्चंस में ये दिया हुआ है यार, ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था, मतलब ठीक है अलग अलग पार्ट्स है लेकिन कोई टाइम टेकिंग नहीं है। मतलब सिंपल आप क्या करो ना, हाइपरबोला बना दो, ये अपना हाइपरबोला है, ठीक है, ये पॉइंट ए कोमा जीरो है, ये comma point minus A comma zero है, ऐसा है, ठीक है। X square upon A square, A बड़ा है बी से, तो इस टाइप का हाइपरबोला है। Be hyperbola in the X Y plane whose conjugate axis L M, conjugate axis का इसने स्पेशल नेम दे दिया एल एम, ये एल है ये एम है, तो एल तो होगा जीरो कोमा बी और एम होगा zero comma minus B. L M subtend a angle 60 degree at one of its vertices, एक इस वर्टिसेस पे ये 60 डिग्री का एंगल बन रहा है। अब ये जो एक्स एक्सिस है ये इसके लिए सिमेट्री का काम करेगा, जितना पार्ट ऊपर जितना पार्ट उतना पार्ट नीचे, क्योंकि ये जीरो कोमा बी ये जीरो कोमा माइनस बी, ये डिस्टेंस बराबर है। अगर इसको मैं ओरिजिन बोलूँ एल ओ ओ एम बराबर है, तो ये एंगल 30 डिग्री आएगा, ये एंगल भी 30 डिग्री आएगा। अब सुनते रहना रहना मेरी बात, ये ओ एल बराबर है ओ एम के, ठीक है, और इसको अगर मैं ए बोलूँ, ओ ए ओ ए कॉमन है, ये वाला ये वाला एंगल बराबर थर्टी थर्टी सेम है, इसका मतलब दोनों ट्राइंगल क्या हो जाएंगे आपके सेम टाइप के हो जाएंगे। तो इसलिए ये साइड और ये साइड बराबर आ जाएगी, इसलिए ए एल बराबर होगा ए एम के। जब ये दोनों बराबर है तो इनके ये एंगल भी बराबर होंगे, इनके ये एंगल भी बराबर होंगे। ये 60 डिग्री है, ये दोनों एंगल बराबर है, इसका मतलब ये वाला एंगल भी 60 डिग्री, ये वाला एंगल भी 60 डिग्री। तो इसका मतलब एल एम ए एक इक्विलेटरल ट्राइंगल बन गया। ट्राइंगल एल एम ए एक इक्विलेटरल ट्राइंगल फॉर्म बन के आ गया आपके पास, ठीक है, इक्विलेटरल ट्राइंगल बन के आ गया। अब मैं आगे चलता हूँ। आगे क्या दिया हुआ ना, इस L M N, okay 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 okay, मैं कुछ गड़बड़ किया गया। अच्छा, इस वर्टिसेस का नाम इन्होंने दे रखा है एन, ठीक है ठीक है ठीक है, तो फिर एल एन लिखो, ये एन ये एन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है ना, root three by four into side square, side आपका ये आ जाएगा टू बी का whole square is equal to कितना दिया हुआ है, four root three, root three से root three cancel out, two B square is equal to sixteen, तो टू बी का whole square is equal to sixteen ना, तो two B is equal to four, तो B is equal to two आ गया, बी का वैल्यू टू आ गया है ना, ये वाला वैल्यू क्या आ गया ना, टू आ गया। तो एक चीज़ तो पता लग गया b is equal to two है। दूसरा, यहां से मैं अगर टेन थर्टी डिग्री फॉर्मूला यूज करूं, टेन थर्टी डिग्री, तो कितना आ जाएगा ना, two by A is equal to one by root three, तो ए इज इक्वल टू कितना आ गया ना, टू रूट थ्री आ गया, और बी इज इक्वल टू कितना आया था, टू आ गया। तो आपको ये चीज़ पता लग गया। यहाँ से मैं एसेंट्रिसिटी भी निकाल सकता हूँ। एसेंट्रिसिटी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है ना बेटा, स्क्वायर रूट में वन प्लस, कुछ बच्चे इसके हाइपरबोला के फॉर्मूले में कंफ्यूजन होता है, सर नेगेटिव कहाँ लगा। अरे बेटा जिसके नीचे नेगेटिव ना उसका पहले यूज करेंगे, वाई स्क्वायर नेगेटिव है तो इसके नीचे वाला पहले यूज करेंगे, बी स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब फोर अपॉन फोर रूट थ्री, नहीं रूट थ्री का थ्री आ जाएगा स्क्वायर करने पे, फोर से four cancel out, three plus one four, तो ये टू बाई रूट थ्री आ जाएगा। तो इसका एसेंट्रिसिटी तो टू बाई रूट थ्री है। क्या पूछा हुआ है, length of the conjugate axis, conjugate axis का लेंथ होता है टू बी, तो ये आ जाएगा फोर, मतलब फोर्थ वाला ऑप्शन, ठीक है। और एसेंट्रिसिटी कितना दिया है, two by root three, two by root three किसमें, थर्ड। और डिस्टेंस बिटवीन द फोकाई, तो ये आ जाएगा टू ए ई, तो टू ए कितना होगा, टू बाई रूट थ्री, और ई कितना है, टू बाई रूट थ्री, ये कैंसिल आउट, एट आया, एट मतलब कौन सा, first. The length of the latus rectum two B square by A, तो टू बी स्क्वायर मतलब फोर, ए का मतलब क्या आ जाएगा टू रूट थ्री, तो cancel out four by root three, तो सेकंड, बस मैच करवा लो। तो ये तो काफ़ी इजी था यार, बस एक एक पार्ट आपको चेक करना था, हो जाता।
हाँ जी, तो पहले तो फर्स्ट पार्ट पे देखते हैं, अलग अलग फंक्शन दे रखे हैं। लेट एफ वन है आर से R, F two minus pi by two से प्लस पाई बाई टू से आर, एफ थ्री ये सब दिया है अपन को, ठीक है, और ये सब दे दिया। The function f one, f two, f three, f four क्या होगा, कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी है एट एक्स इक्वल टू जीरो। ओके ओके सॉरी डरा दिया यार इसने तो। हाँ, तो कॉन्टिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी है अपन को, है ना। तो पहले मैं एफ वन फंक्शन के लिए चेक करूँ। एफ वन फंक्शन का अगर मैं कॉन्टिन्यूटी चेक करूँ पहले, है ना, फॉर एफ वन एक्स, तो एफ वन एक्स की अगर अपन चेक करें, बात करें, तो कॉन्टिन्यूटी के लिए बात करें पहले ना, तो कॉन्टिन्यूटी में ये चेक कर सकते हैं अपन पहले तो कि जीरो पे इसकी वैल्यू क्या है, है ना, क्योंकि जीरो पे चेक करना है अपन को। तो जीरो पे जीरो पे अगर चेक करेंगे तो वह साइन ई की पावर यहाँ पे जीरो पुट किया तो ये वैल्यू आएगी one, one minus one zero, तो साइन जीरो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। जीरो पे वैल्यू जीरो है। फिर मैंने जीरो पे लिमिट चेक किया, है ना, तो साइन ऑफ स्क्वायर रूट में वन माइनस ई की पावर माइनस एक्स स्क्वायर, है ना। अब सुनना ध्यान से यार कि ये एक्स स्क्वायर लिखा है तो एक्स पॉजिटिव पुट करो नेगेटिव पुट करो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। तो एक्स अगर मैंने जीरो पुट किया टेंस टू, तो ये वाला वैल्यू क्या आएगा ना, ये वाला वैल्यू आपका वन आएगा, वन माइनस वन जीरो, तो ये भी ऑलवेज क्या बनेगा ना, जीरो बनेगा। इसका मतलब at x equal to zero f one x is continuous, ठीक है, कॉन्टिन्यूटी चेक कर दी अपन ने। फिर अगर मैं डिफरेंशिएबिलिटी चेक करूं, है ना, डिफरेंशिएबिलिटी अगर चेक करें अपन at x is equal to zero पे, तो अपन क्या करेंगे ना, एफ वन डैश चेक करेंगे किस पे, जीरो पे, तो limit x tends to zero और एफ वन एक्स लिखेंगे, एफ वन एक्स होगा आपका साइन ऑफ स्क्वायर रूट का वन माइनस ई की पावर माइनस एक्स स्क्वायर, और ये तो मतलब एफ वन एक्स आ गया। फिर जीरो पे वैल्यू निकालेंगे, जीरो पे वैल्यू जीरो है, माइनस में एक्स माइनस का जीरो आ गया, ये चीज़ बन के आया। तो इस चीज़ को मैं आगे वाली स्लाइड पे लिखता हूँ, एफ वन डैश जीरो पे चेक करेंगे, आपके पास ये बन के आया limit x tends to zero sine of square root का वन माइनस ई की पावर माइनस एक्स स्क्वायर। अब अगर आप ध्यान से देखोगे ना, साइन के अंदर वाला टर्म जीरो को जा रहा है, है ना, तो एक अपन को प्रॉपर्टी ये याद है कि limit x tends to zero sine x upon x क्या होता है ना, वन होता है। ये कब होता है, जब ये जीरो को जाए तब। तो ये टर्म जीरो को जा रहा है तो सेम टर्म से मैंने डिवाइड कर दिया, वन माइनस ई की पावर माइनस एक्स स्क्वायर, फिर सेम टर्म से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, वन माइनस ई की पावर माइनस का एक्स स्क्वायर, है ना, और डिवाइड बाई एक्स था ही, उसको यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। ये वाला वैल्यू कितना आ गया, ये वाला वैल्यू कितना आ जाएगा ना, वन आ जाएगा, इसको मैंने ऐसे लिख दिया। तो ये f one dash zero limit x tends to zero, और यहाँ पे क्या बन जाएगा ना, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करें तो ये स्क्वायर रूट के अंदर आ, अगर ई की पावर एक्स स्क्वायर अपन लिख दें तो ये ई की power x square minus one upon में ई की पावर एक्स स्क्वायर, है ना। अब मैं इसी के अंदर अगर फॉर्म बनाने के लिए, क्योंकि फॉर्म क्या होता है ना, ये फॉर्म होता है, है ना, ये सारी फॉर्म याद कर लो यार, ये फॉर्म होता है ई की power x minus one by x का वैल्यू वन होता है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो मैंने एक्स स्क्वायर से डिवाइड किया, स्क्वायर रूट के एक्स स्क्वायर थे, फिर स्क्वायर रूट के एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया, डिवाइडेड बाई एक्स। अब ये वाला वैल्यू कितना आएगा ना, ये वाला वैल्यू वन आएगा, इनटू में ये भी वन ही आ जाएगा, तो ये वाला वैल्यू पूरा वन आ गया ना। तो एफ वन डैश आपके पास जीरो क्या बचा ना, limit x tends to zero, ये बाहर कितना आएगा, नहीं बाहर मोड एक्स बन के आएगा बेटा, ये बाहर क्या आएगा ना मोड एक्स। एक्स स्क्वायर को ये बहुत बच्चे दिक्कत करते हैं बेटा, बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, ये दिख लो बेटा, ये लिमिट में तो बहुत यूज करता है इस चीज को वो। अब आपको पता है L S D R S D equal नहीं आएगा, यहाँ पे एल एस डी तो कितना आएगा, एल एस डी माइनस वन आएगा, और आर एस डी कितना आएगा, वन आएगा। इसका मतलब at x is equal to zero f one x is not differentiable. Zero पे कॉन्टिन्यूस जरूर है लेकिन नॉट डिफरेंशिएबल है, तो सेकंड ऑप्शन आपका इसका सही आ जाएगा। तो फर्स्ट वाले का सेकंड वाला ऑप्शन सही है एकदम। चलिए जी नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। नेक्स्ट वाले में क्या दिया हुआ था कि एफ टू एक्स अपन को ये दे रखा है, तो एफ टू एक्स लिखते हैं अपन। एफ टू एक्स दिया हुआ है ना, mod sine x upon tan inverse x. तो पहले तो मैं कॉन्टिन्यूटी चेक करता हूँ, है ना, कॉन्टिन्यूटी चेक करते हैं। कॉन्टिन्यूटी चेक करेंगे अगर अपन at at x is equal to zero पे, तो जीरो पे जो इसका वैल्यू है, जीरो पे जो इसका वैल्यू है वो वन दे रखा है, तो जीरो पे इसकी लिमिट निकालते हैं एफ टू एक्स का, तो limit x tends to zero ये दे रखा है मोड साइन एक्स अपॉन में टेन इनवर्स एक्स, यही तो दिया हुआ है, हाँ, if x not equal to zero. अब यार इसमें थोड़ा सा अपन मैनिपुलेशंस करते हैं, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ limit x tends to zero mod sine x, और मैंने मोड एक्स से ही डिवाइड कर दिया, ठीक है, पूरे मोड के अंदर लिखने के लिए। अब डिवाइड किया मोड एक्स से तो मोड एक्स से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, ठीक है। टेन इनवर्स एक्स है, टेन इनवर्स एक्स में प्रॉपर लिमिट बनाने के लिए मैंने एक्स से डिवाइड किया, यहाँ पे एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया।
ठीक है, ये वाला वैल्यू किधर जाएगा, वन को जाएगा, ये वाला वैल्यू भी किधर जाएगा, वन को जाएगा। तो कितना बच गया अपने पास में, limit x tends to zero mod x by x. ये तो साफ साफ दिख रहा है। एल एच एल कितना आएगा, माइनस वन आएगा, आर एच एल कितना आएगा, वन आएगा। तो बोल सकते हैं at x is equal to zero f two x is not differentiable, not continuous. और जब नॉट कॉन्टिन्यूस होता है तो नॉट डिफरेंशिएबल अपने आप बोल देते हैं बेटा, चेक करने की भी जरूरत नहीं है, है ना, ये तो मतलब अपन को प्रॉपर्टी पता है। तो Q का फर्स्ट वाला, अब यार एक चीज मैं यहाँ पे नोट किया, P का था सेकंड, P का सेकंड मतलब A या फिर D में से कोई होगा, और Q का वन, Q का वन तो ये D, तो D आपका फाइनल आंसर आ गया। मतलब आगे अगर आपके पास टाइम नहीं होता ना एग्जाम में तो आप आर एस चेक भी नहीं करते तो भी आपका काम चल जाता है ना। तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना है मैचिंग वाले में। चलिए अगले वाले पे देखते हैं, थर्ड वाले में। थर्ड वाले में क्या दिया हुआ है ना कि f three x greatest integer के अंदर कुछ लिखा हुआ है, है ना, f three x sine of log of e base पे एक्स प्लस टू और इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर। इसमें मैटर ये करता है आपका x कहाँ से कहाँ बिलोंग कर रहा है, और इसमें x बिलोंग कर रहा है बेटा एफ थ्री में माइनस वन से e की power pi by two minus two, minus one से e की power pi by two minus two. अब मेरे को निकालना है x प्लस टू, तो ये x प्लस टू कहाँ से कहाँ बिलोंग करेगा, वन से लेके और e की पावर पाई बाई टू तक, है ना। मतलब x प्लस टू जो है वो ग्रेटर देन किससे होगा, वन से, लेस देन किससे होगा, e की पावर पाई बाई टू से। अब मेरे को लॉग लगाना है, बेस e रखना है, है ना, तो इनइक्वलिटी का साइन सेम रहेगा, तो लॉग वन तो कितना आ जाएगा जीरो, और लॉग ई बेस पे पाई बाई टू कितना आ जाएगा ना, पाई बाई टू लगाना है। फिर मैं साइन यूज करता हूँ, sine of log e base पे एक्स प्लस टू, यार मतलब वो कंफ्यूज करने के डर तक कितना इजी क्वेश्चन है ये, बस सिंप्लीफाई कर दो आप पूरा का पूरा। तो साइन लगाओ तो साइन जीरो तो कितना होता है, जीरो होता है, साइन पाई बाई टू कितना होता है, वन होता है। तो कहने का मतलब इसका जो वैल्यू है ना वो ऑलवेज क्या रहेगा ना, बिटवीन जीरो टू वन रहेगा, जीरो और वन के बीच में रहेगा। और जीरो और वन के बीच का अगर अपन ग्रेटेस्ट इंटीजर लेते हैं तो वो ऑलवेज क्या आता है ना, जीरो आता है ऑलवेज। तो ये तो कॉन्टिन्यूस फंक्शन हो गया, और जितने भी कॉन्टिन्यूस फंक्शन है वो क्या है ना, सारे के सारे ये क्या होना, कॉन्टिन्यूस भी होगा एंड डिफरेंशिएबल भी होगा। एट आपको तो एक्स भी चेक, एक्स इक्वल टू जीरो पे चेक करना था, ये जीरो पे हो जाएगा, ये सब वैल्यू पे। तो और जीरो इनके बीच में भी आ रहा है, इसके डोमेन में जीरो आ रहा है यहाँ पे, तो चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
तो वैसे तो मैंने डी पे टिक्की मार दी तो इसका आर का फोर यू का इस फोर ही दे रखा है, है ना, कि फंक्शन क्या है ना आपका कॉन्टिन्यूस भी है एंड डिफरेंशिएबल भी है। चलिए जी लास्ट अपन एफ फोर पे चलते हैं। एफ फोर में क्या दे रखा है ना, एक x square into sine of one by x zero, तो एफ फोर एक्स क्या दे रखा है, x square into sine of one by x जब एक्स जीरो नहीं हो, जीरो हो जब एक्स इक्वल टू। हाँ, तो ये डेफिनेशन थी। तो पहले तो मैं जीरो पे अगर वैल्यू चेक करूँ, जीरो पे वैल्यू जीरो है, लिमिट चेक करते हैं, limit x tends to zero f of four x, तो limit x tends to zero x square into sine of one by x, है ना, ये बना। अब यार एक चीज़ सुनना बड़ा ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, काफ़ी बार यूज करते हैं। x जब जीरो जाएगा ना तो वन बाई एक्स किधर जाएगा, इन्फिनिटी को जाएगा। तो साइन इन्फिनिटी मतलब वैल्यू है ना माइनस वन और वन के बीच में बहुत जल्दी जल्दी ऑसिलेटिंग फ्लक्चुएट करने लग जाएगी, है ना। तो अपन ये बोल सकते हैं ये वो जो वैल्यू है ना ये माइनस वन और वन के बीच में कोई कोई ना कोई वैल्यू आती है, मतलब ऐसे नहीं बोल सकते एग्जैक्ट वैल्यू है, फ्लक्चुएट करेगी बहुत जल्दी जल्दी, लेकिन वैल्यू रहेगी क्या, माइनस वन और वन के बीच में ही रहेगी। इंटू में आप एक्स स्क्वायर कर रहे हो तो इंटू में जीरो कर रहे हो, जीरो इंटू कोई माइनस वन और वन के बीच में कोई वैल्यू है, मतलब बाउंडेड वैल्यू है, तो अपन क्या बोल सकते हैं, इसको जीरो बोल सकते हैं। तो अपन ये बोल सकते हैं कॉन्टिन्यूस है ये, ये तुम्हें पता लग गया। डिफरेंशिएबिलिटी के लिए अपन चेक करते हैं जीरो पे, तो limit x tends to zero, ये कितना आ जाएगा ना, x square sine one by x, zero पे value zero divided by x minus zero, तो, तो साफ साफ दिख रहा है क्या बन गया, limit x tends to zero x into sine one by x. अभी बताया था ये वाला वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में बिलोंग करेगा, इंटू जीरो, तो ये जीरो बन के आ गया। तो इसका मतलब फंक्शन कॉन्टिन्यूस भी है, डिफरेंशिएबल भी है आपका, ठीक है। लेकिन मेरे को तो ये चेक करना था कि आ, इसका जो डेरिवेटिव है वो कॉन्टिन्यूस है या नहीं है। तो डेरी अब अपन ये भी लिख सकते हैं कि डिफरेंशिएबल भी है। अब डेरिवेटिव नहीं है उसके लिए आप डेरिवेटिव निकाल लो आप, है ना। तो डेरिवेटिव निकालने के लिए इसको डिफ्रेंशिएट करो, तो यार इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना आ जाएगा ना, एक्स स्क्वायर का आ जाएगा two x into sine of one by x, है ना। और इसका करेंगे एक्स स्क्वायर को ऐसे ही रखा, साइन का आ जाएगा कोस वन बाई एक्स और वन बाई एक्स का आ जाएगा minus one by x square, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट, ये बन गया minus cos of one by x जब एक्स जीरो नहीं होता, वो जीरो पे वैल्यू जीरो होता है। कैसे पता लगा? और अभी तो निकाला है जीरो पे डेरिवेटिव का वैल्यू, तो जीरो पे जीरो। तो इसको कॉन्टिन्यूस चेक करने के लिए जीरो पे वैल्यू जीरो है, लिमिट निकाल लो। लिमिट निकालेंगे तो two x sine one by x minus cos one by x, है ना, ये होगा। ये वाला वैल्यू तो साफ साफ पता है, बहुत बार बोल दिया जीरो आ गया। अब आपका ये बन के आया minus cos of one by x. अब ये बड़ा एक ध्यान से सुनना मेरी बात, जब अपन लिमिट चैप्टर पढ़ते हैं तो उसमें ना एक जगह लिखाते हैं एक आर्टिकल में कि लिमिट कब कब एग्जिस्ट नहीं करती। उसमें मैं लिखाता हूं कि L H L R H L exist करे लेकिन दोनों इक्वल नहीं हो तब नहीं होती, एल एच एल या आर एच एल में कोई डिफाइन नहीं हो तब नहीं होता, है ना। और या फिर एक पॉइंट ये भी लिखाते हैं कि वैल्यू वैल्यू है ना फ्लक्चुएट करने लग जाए, ऑसिलेटिंग करने लग जाए वैल्यू, तब भी लिमिट आपका एग्जिस्ट नहीं करता है। तो ये डज नॉट एग्जिस्ट है, लिमिट, लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रहा तो इसका मतलब differentiable at x equal to zero and its derivative is not differentiable at x equal to zero. तो थर्ड वाला है, वैसे अपन को पता ही था, इस पर पहले टिक मार चुके थे अपन। तो बड़ा मेरी तरफ से सॉल्यूशन होता है कंप्लीट। मैंने अपनी तरफ से आ, क्या ट्राई किया ना कि यार एक एक क्वेश्चंस में आपको मतलब ओनली जस्ट सोल्व करके नहीं दिया कि हाँ जल्दी जल्दी सोल्व कर दूँ मैं, ऐसा मेरा मोटिव नहीं था। मैं सोचा एक सीरीज स्टार्ट करता हूँ तो उसको ढंग से फिर स्टार्ट करूँ, एक एक चीज़ आप लोगों को बताऊँ। तो मोटिव यही था कि मेन मैं डिफ़िकल्टी लेवल क्या मानता हूँ ना, मेरे अकॉर्डिंग मैं मैथ्स में डिफ़िकल्टी लेवल क्या मानता हूँ, कंसेप्ट तो सेम है यार, सब हर बच्चा लगा लेता है, बट जो क्वेश्चंस के अंदर की जो कैलकुलेशन है वो किस टाइप की मैनिपुलेशंस कर रहा है अलग अलग एग्जामिनर, वही चीज़ में आपको फंसाने की ट्राई करता है। तो वही मैं पॉइंट आपको यहाँ पे सिखाने की ट्राई कर रहा था। तो कैसा लगा बताओ, एंड ऑल the best.